हां जी कैसे हैं आप सभी, उमीद करता हूँ अच्छे ही होंगे, मेरा नाम है हितेश और ये एक बहुत इंट्रोस्टिंग वीडियो है टेल विंड सी एसस के उपर इस वीडियो के अंदर मैं सबसे पहले आप से डिसकस करूँगा कि क्या हम सीखने वाले हैं, क्या हम करने वाले हैं और किस तरह से हम प्रोसीड करेंगे सबसे अची बात ये वीडियो रहेगा hands-on, साथ में code लिखेंगे, थोड़ा code मैं लिखूँगा, थोड़ा हम research करेंगे online और थोड़ा सा आप भी लिखेंगे साथ में देखिए, इंटरनेट के अंदर जब भी आप कोई चीज सीखते हैं, specially ये जो skill domain है, ये arm domain नहीं है यहाँ पर आपको कोई भी चीज अगर सीखने हैं, तो उसको एक perfect order होता है, और कई बार आप उस position में होते हैं कि ये skill मैं सीख सकता हूँ, ये दूसरी skill सीखने के लिए अभी मुझे थोड़ा वक्त है तो यही चीज में इस first video के अंदर आपकी clear करूँगा, और eventually हम चोटे-चोटे videos के अंदर इसको divide करेंगे ताकि आप practically सीख पाएं अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि क्या आप इस video के अंदर जाने के लिए ready हैं या नहीं हैं, देखे हर video का एक target audience होता है अगर वो target audience start में define नहीं होगा, तो क्या करेंगे, आप comment में बोलेंगे कि मुझे तो समझी नहीं आया और फिर कहेंगे, हितेश ने बताया है नीता, हितेश ने तो बताया था, और आप भी बता रहा हूँ कि आप target audience है या नहीं है ये video है Tailwind CSS के बारे में, इसके बारे में at least मैं आपको overview तो दूँगा, ताकि आपको ये तो समझ में आ जाए कि Tailwind actually में है क्या और क्यों इतना जादा popular हो रहा है, पट क्या आप सीखने के लिए उसको ready है या नहीं है इसके लिए हम एक छोटा सा भी test करेंगे, आपको खुदी पता लग जाएगा कि आप कर सकते हैं नहीं देखें Tailwind CSS जो है, यहाँ पर हम देख सकते हैं, यहाँ पर खुदी लिख रखा है कि यह utility first CSS framework अब utility first CSS framework क्या है कैसे वो बाद में देखेंगे, बट यह हमें पता लग गया है कि यह CSS का framework है जितनी भी programming language है या जितना भी tech का skills है, इसके अंदर हर चीज को सीखने का एक सही समय और सही वक्त होता है जैसे कि for example आपको सीखना है Next.js, तो Next.js आप directly नहीं सीख सकते हैं कि ठीक है मैंने framework का नाम सुना, आभी मैं Next.js के अंदर कूद पढ़ता हूँ आपको नहीं समझ में आएगा, Next.js React के ओपर बनावा है और React एक JavaScript की library है तो सबसे पहले क्या होगा, और वैसी बात है आपको JavaScript सीखना पड़ेगा, फिर आप थोड़ा सा React का basic सीखेंगे और फिर आप Next.js सीख सकते हैं इसी तरह से क्योंकि हम सीखने जा रहे हैं, एक CSS का utility framework, तो आपने सही guess किया, आपको CSS का basic knowledge होना चाहिए और यही इस target audience है इस वीडियो की, कि आपको पता होना चाहिए CSS का basics मैं यह नहीं कहता कि आपको एकदम master होना है, बट जब मैं बोलता हूँ padding क्या है, margin क्या है, background color कैसे है, grid क्या है, flex box क्या है, अगर मैं बोलता हूँ align item centers तो वो क्या है, तो यह सब आपको at least पता होना चाहिए थोड़ा बहुत हम यहाँ पे grid भी use करेंगे, थोड़ा बहुत हम यहाँ पे flex box भी use करेंगे, और majorly हम CSS use करेंगे, अगर आपको इन सब के बारे में थोड़ा detail knowledge है, तो तो आप सही audiences वीडियो के लिए, otherwise थोड़ा सा CSS पढ़िए, और वापिस आईए, मैं भी है यही हूँ, वीडियो भी है, कही नहीं जा रहे हम यहाँ पे, तो बात करते है tailwind के बारे में, tailwind एक revolutionary framework है, CSS लिखना already आपको पता है difficult है, और बहुत सारे लोग avoid ही करते हैं, CSS लिखना बने-बना एक components या libraries को inject कर देते हैं, जैसे कि bootstrap कि ठीक है, button बन गया, card बन गया, मेरा काम हो गया ह आपे, लेकिन जैसे ही tailwind आया, tailwind ने सब कुछ बदल के रख दिया है, अभी CSS लिखना comparatively easy है, थोड़ा faster भी है, maintainable भी है, और optimized भी है, अब इतने सारे feature एक साथ कैसे आये tailwind के अंदर, वही तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर, थोड़ा से ये भी जानेंगे, और होता है, documentation, तो please, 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 मेरी बात मानिएगा, documentation पे सबसे ज़्यादा focus करिएगा, कोई tutorial, कोई person आपको इतना अच्छा नहीं सिखा सकता, जितना documentation है, तब ही तो, roadmaps के वीडियो इतना popular होते हैं, लेकिन roadmaps के अंदर आपको documentation थोड़ी ना बताया जाता है, तो यहाँ पे हम स क्या नहीं करना है, फिर क्या करना है, उस पे बात करेंगे, तो सबसे पहली चीज़ जो हम सीखते हैं यहाँ पे, कि Tailwind क्या है, एक utility framework है, अगर आप में से किसी ने पहले CSS थोड़ा सा पढ़ा होगा, या कुछ try किया होगा, bootstrap में आपको कुछ classes मिलती थी, कुछ padding के लिए और कुछ के लिए, imagine करिए वो सारी classes से ही पूरा का पूरा आपको framework या पूरा webpage आपको design करना है, वो ही Tailwind CSS है, अब दिखने में starting में थोड़ा सा tough लगता है, कि ऐसे कैसे होगा, पूरी CSS हम क्या inline में लिखेंगे, हाँ, उन सब पे बात करूँगा, लेकिन कुछ इस तरह से आपको classes मिलती है, जैसे flex, pt4, यानि की padding top से 4, अब 4 की value क्या है, वो सब भी बताऊंगा, बढ़ हाँ, इसी तरह से हम लिखते हैं, text center लिखते हैं, rotate 90 वगरा ये सब कर सकते हैं, अब Tailwind की जो खास बात है, वो क्या है, कि आप इस तरह से कुछ Tailwind लिखते हैं, तो आपको ल CSS होती है, जो कि आपके काम में आएगी, सारी CSS export नहीं होती है, कैसे उसको configure करने हैं, वो भी बताऊंगा, ठीक है, कुछ इसके features के बारे में बात करते हैं, जैसे यहाँ पे इसने लिख रखा है, an API for your design system, इसका मतलब क्या है, कि आपको छुट-छुटी classes के में नाम और automatically behind the scene उन classes के बारे में लिखा जाएगा, automatically, जैसे मैंने कहा कि width 96 चाहिए, तो automatically इतना बड़ा यहाँ पे एक बार मेर पास आ गया है, तो इसी तरह से आप पूरी की पूरी CSS लिखते हैं, आपको shadows चाहिए, आपको typography चाहिए, तो सब चीज के लिए classes already defined है, already सब कुछ बन सारे cards से लेके जितना भी आपको playful चाहिए, जितना भी सब चाहिए, वो मिल जाता है, यह सबसे important section है, it's tiny, never ship unused CSS, देखें जब आप bootstrap लिखते हैं, या कुछ भी और लिखते हैं, तो वहाँ पे जितनी भी CSS है, वो सारे की सारे ही ship होती है, यानि की production में जाती है, अब आप एक page, दो page, पाँच page बना रहे हैं, तो ठीक है, कोई जादा फरक नहीं पढ़ने वाला है, लेकिन कोई बड़ी website है, जिसका traffic बहुत heavy है, जैसे twitter हो गया, या फिर आपका facebook हो गया, instagram हो गया, वहाँ पे अगर यह सारी CSS जो की use भी नहीं आ रही है, वो जाएगे तो obviously बात है network में traffic बढ़ेगा, network में congestion आएगा, जो की अची चीज नहीं है, तो इसलिए आप देख सकते हैं यहाँ पे, कि जैसे आप कुछ भी classes लिखते हैं, मैं इसको एक बर और reload करके वापिस से आता हूँ, तो देखिए, आपने लिखा flex, इसने अपने आप ये CSS लिखा, आपने लि everything, ये सबसे अची चीज है, tailwind जो है by default ही responsive है, अब ऐसा नहीं है कि कुछ नहीं करना पड़ेगा, नहीं obviously बात है करना पड़ेगा, लेकिन by default जो आप CSS लिखते हैं, वो लिखते हैं mobile screen के लिए, automatically फिर आप लिखते हैं बड़ी screens के लिए, तो इसका है mobile first approach, इसका हम बोलते है कि सबसे पहले जो designing की जाएगी, वो mobiles के लिए की जाएगी, और उसके बाद हम बड़ी screens के बारे में सोचेंगे, obviously बात है, ideal situation तो ही है, but actually मैं developers, designers ऐसा करते नहीं है, बट ठीक है, चलेगा काम, ठीक है, उसके लाब आपको states भी मिलते हैं, जैसे कि for example, इस button पर मैं mouse लेके ज मिलता है, ठीक है, duplication code वगरा यह सब हटा देता है, लेकिन आपको dark mode भी वापस मिलता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, zoom करके आपको दिखाता हूं, तो आपको दिख रहा है, यह dark colon, बस इतना सही काम करना है, और आप अपना dark mode का CSS यहीं पर लिख देते हैं, default CSS आपक support, पूरा VS code के अंदर आपको fully support मिलता है, सारी classes रटने की जरूत नहीं है, यहाँ पे, काफे अच्छे से हो जाता है, अच्छा, अब चलते हैं, हम इसके अंदर कैसे इसका setup करेंगे, तो सबसे easy setup बताता हूं, जो की recommended नहीं है, सबसे पहले जाहिए, docs के उपर, और यहाँ पे हम देखेंगे की editor setup कैसे करना, यह installation में लिखा हुआ और editor setup भी, अब क्या है, कि चलिए मैं आपना VS code यहाँ पे एक fire करता हूं सबसे पहले, तो यह हमार पास VS code है, और इस VS code के अंदर में open कर लेता हूं, यह एक folder tailwind tutes, जो कि आप भी बना सकते हैं, तो सबसे easy और सबसे जादा जो playing है, वो क्या है, कि आप tailwind के अंदर क्या कर सकते हो, simply आपने बोला कि मुझे चाहिए एक index.html, यहीं पर मैं मेरी tailwind CSS लिखूँगा, आपने exclamation लिखा, tab hit करा, उमीद करता हूँ, आप सभी ने मेरी M8 के series अल्रेडी देख लिए होगी, और यह आ गई हमार पास basic HTML, ठीक है, अब यहाँ पर आप गए, आपने दिखा कि अच्छा, play with CDN, तो मैं directly यहाँ पर आके अच्छा, यह script copy कर सकता हूँ, ठीक है, मैंने यह script copy कर ली, इसके बाद मैं गया, और मैंने यह script यहाँ पर add कर दी, ठीक है, क्या tailwind install हो गई है, चलिए करके देखते हैं, मैं simply जाके यहाँ पर class लिख सकते हैं, और मैं लिख जेता हूँ, bg-slate-950, यह classes कैसे आई, कैसे काम करते हैं, यह भी मैं आपको बताऊंगा, save किया, back गया, तो यहाँ पर obvious ही बात है, background मेरा change हो गया, इसके बाद मैं यहाँ लिख देता हूँ, text-white, तो meet करता हूँ, text-white हो ग यहाँ पर मैं Tailwind यहाँ पर search करता हूँ, तो आप देख सकते हैं, कि यह जो Tailwind का first, जो plugin है, tailwindcss.com के तुरू, यह मिरे पास install है, अभी extension बोल तो यह रहा है, कि मैं आपको suggestion दूँँगा, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन जब भी मैं यहाँ पर आता हूँ, जैसे मैं लि लिखेंगे, बहुत सारी classes है, कब तक याद रखेंगे, कब तक search करेंगे, suggestions तो चाहिए, तो यह first हमारी एक problem है, कि यह suggestion नहीं मिल रहे है, दूसरा हमारा challenge क्या है, कि हमने documentation पूरी तरह से नहीं पढ़ा, जब आप documentation पढ़ेंगे, तो zoom करता हूँ, यहाँ पर लिख रखा है use play cdn to try tailwind in the browser, without any build step, ठीक है, try हम भी करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं, लेकिन एक line और है, this is designed for development purpose only and is not the best choice for production, यह production के लिए तो ready ही नहीं, हाँ आप सीख सकते हो, लेकिन सीखने में भी हमने देखा suggestions तो आई नहीं रहे, तो problem तो बहुत सारी है, तो ठीक है, इस तरीके स tailwind को install करने का, थोड़े से additional configuration steps हमें सीखने पड़ेंगे, अगर आपको knowledge है कुछ सी framework की, जैसे की wheat की, या फिर react app की, या फिर next.js की, तो उनके steps भी यहाँ पर दे रखे हैं, वो भी मैं आपको सिखाऊंगा कैसे कर सकते हैं, सिर्फ overview दूँगा, हम इसको दूसरे तरीके से install करेंगे, और actually मैं proper देखेंगे कि किस तरह से यह सब होता है, तो अभी हम क्या करेंगे, इस पर right click करेंगे, और इसको delete कर देंगे, क्योंकि यह सही तरीका है ही नहीं, मुझे यह चाहिए ही नहीं, यह extension आप जरूर install कर लीजेगा Tailwind CSS का, क्योंकि आगे जाके हमारे काम में और उमीद करता हूँ, Tailwind CSS के लिए आप excited है, लास्ट वीडियो में भी हमने देखा था कैसे आप सिर्फ एक line की script add करके और install कर सकते हैं, वो तरीका ठीक है, लेकिन उस तरीके में ना आपको आपकी सीखने में मजा आने वाला है, ना ही वो production के लिए ready है, और learning experience इतना इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे proper installation कैसे होता है Tailwind CSS का, मैं उमीद करता हूँ कि अभी की दौर पे या फिर इस वीडियो को देखने के लिए जो target audience है, वो अभी react के अंदर इतनी fresh नहीं है, next.js भी नहीं सीखना चाहती है, अभी के तौर पे आके सीखना चाहते हैं, confirm, लेकिन अभी सिर्फ focus करना है CSS पे और HTML पे, तो उसी साब से मैं आपको installation steps बताता हूँ, documentation बता दूँगा कैसे और भी होता है, तो play CDN तो हमने देख लिया कि ठीक है, play के लिए ठीक है, लेकिन इससे जादा अच्छा नहीं है, in fact आप चाहें तो यहाँ पे playground पे लेग्राउ CSS वगरा यह सब steps देखने नहीं, या तो आप post CSS यूज़ कर सकते हो या फिर CLI, मुझे personally लगता है, अगे in personal opinion है, debate की जरुत नहीं है, मुझे लगता है tailwind CLI से जादा बेटर आप सीख लेते हैं, और easily configure हो जाता है, मानता हूँ debate की जा सकती है कि post CSS जादा बेटर है, यह वो अभी नहीं जाना है उस debate में, अभी simply tailwind CLI से हमें use करना है इसको, तो इसकी जो steps है, वो exactly ऐसे नहीं है कि आप copy paste कर सकें, थोड़ा सा यहां पे हम अलग changes करेंगे, जो कि easy है actually में, अब इन सभी को use करने के लिए, पहले तो आप open करिए terminal, और यहां पे command run करिए node-v, अगर आ installation ज़रूरी है, node की knowledge ज़रूरी नहीं है, आपको node JavaScript यह नहीं सीखना है अभी, या इसके बारे में देखने की ज़रूत नहीं है, आप simply क्या करिए, node को install करिए, simply जाहिए Google के उपर, और बोलिए कि मुझे node.js चाहिए, तो simply आप node.js पे जैसे ही जाएंगे, आपको यहां पे अब इसने जो first step दे रखा है, यहां पे npm install-d tailwind CSS, यह नहीं करना है, क्योंकि यह step तब के लिए जब हमारा node का package यहां पे initialized है, हम नहीं करेंगे, हम actually मैं second step से start करेंगे npx, जो कि है node package executor, और tailwind CSS init, tailwind CSS को initialize करने के लिए, बट initialize करने से पहले भी कुछ steps करने होते हैं, तो dist distribution के लिए, यह final output file होगी, जो कि हमें production पे देनी है, या server पे देनी है, इसको नाम दे देते हैं, src, source, यहां पे अब हम अपना code files रख सकते हैं, majorly काम हम distribution के अंदर ही करेंगे, इस distribution के अंदर मैं एक और file यहां पे create कर देता हूँ, जिसका नाम रखेंगे index.html, ठीक है, अब next step हम क्या करेंगे यहां पे, इसको close कर देते हैं, next step हम हमारा inbuilt terminal open करेंगे, आप चाहें तो view के अंदर जाके और इस terminal को भी open कर सकते हैं, जैसे भी आप चाहें, easy सा है, एक ती दिन से code कर रहे हैं, आपको terminal तो open करना आता ही होगा, अब हम यहां पे हमारा copy paste कर देंगे command जो कि यह npx tailwinds init, ज्यान रखेगा note package executor, यह है tailwind CSS utility और initialize कर रहा हूँ एक tailwind की utility को, जैसे एंटर करेंगे, कुछ नहीं करेगा, यह सिर्फ एक tailwind config.js file आपको create करके देगा, ठीक है, इस file के अंदर भी ज़्यादा कुछ खास है नहीं, सिर्फ चोट असा code है, जिसको भी ह input CSS के अंदर आपको 3 lines लिखनी है, सबसे पहले क्या करना है, add the rate tailwind, और आपको लिखना है tailwind का base चाहिए हमें, उसकी बाद वापिस से add the rate tailwind, और आपको चाहिए tailwind के components, और एक finally third, वापिस से add the rate tailwind, आपको चाहिए उसकी utilities, ठीक है, बड़ा असान है, अब आप कहेंगे, य command और comma, कुछ नहीं, basically settings open करना है, यह भी नहीं पता, तो यहाँ left में manage के अंदर click करें, और settings पे click कर दीजे, यहाँ पे search करिए, कि आपको क्या चाहिए, कुछ common errors आ रहे हैं आपके पास, जैसे कि आप इस पे जाएंगे, तो जैसे इस पे hover करते हैं, तो देखते हैं, आपे unknown rule it, तो यह जो unknown है, इसी को search करना है, तो देखे, CSS की जो linting है, वो यहाँ पे unknown rules के लिए warning देती है, हम क्या करेंगे, इसको ignore कर देते हैं, ठीक है, settings में change, और आपकी warnings का है, यह कोई warning नहीं थी, कोई error नहीं था, सिर्फ unknown rules ने linting के, linting के बारे मैं बाद में discuss करेंगे, आ वापिस से जाते हैं, कि input तो हो गया, यह distribution भी हो गया, इस index file के अंदर हम क्या करते हैं, simply exclamation, tab, अभी कुछ भी नहीं करते हैं, simply एक h1 पे लिख देते हैं, यहाँ पे test, save कर लेते हैं, इसको भी close कर देते हैं, अभी मैं simply क्या करूंगा, इसके उपर right click करके, और इसको open with live server करते हैं, तो test आ गया, ठीक है, अच्छा है, यहाँ पे अब हम CSS की classes लिखना शुरू करते हैं, ठीक है, सबसे पहले मैं लिखा class, और वापिस से होई bg-slate, अभी देखिए suggestion तो आ रहा है, ठीक है, यह तो हुआ first come, मैंने last video में बताया था आपको एक tailwind का extension इंस्टाल करना है, तो suggestion तो आ रहा है, अभी मैं drop down करके देख सकता हूँ कि कौन सा color कैसा है, 950 जो मैंने last video में use किया था, 900 use करते हैं, save किया, वापिस बैग गए, ओके, यह तो होई नहीं रहा है, यह क्या problem आई नहीं, कि suggestions आ रहे हैं, बट अभी हमारी class काम नहीं कर रही है, refresh, reload कितना भी करिए, यह इसलिए काम नहीं कर रही है, क्योंकि आपको एक और step करना है, यहाँ पे नहीं देख रखा है कि आपके जो module है, उनको export भी करना पड़ता है, क्या मतलब है उसका, वो मैं आपको simple सा बताता हूँ, आपको क्या करना है, simply vs code पे जाना है, यह रहा हमारा vs code, और इस उसके बाद मैं लिख रहा हूँ, index.html के अंदर, तो ठीक है, मैं नाम दे सकता हूँ, index.html, ठीक है, जैसे आप इसको save करेंगे, अभी भी नहीं आएगा, यस, आप इसको refresh करिए, अभी भी कुछ भी नहीं आए, क्योंकि actually में आप देखेंगे technically, तो यहाँ पे कोई CSS कर देती है कि कोई styling मत लगाओ, कुछ भी मत लगाओ, वो सब, लेकिन आपने जो customize CSS यहाँ लिखी है, उसको भी तो generate करना पड़ेगा, उसको generate करने के लिए हमारे पास tailwind एक command देता है, npx, tailwind, input file, then output file, जहाँ पे भी आपको output करने है, ठीक है, वापिस से जाते हैं, और terminal में हमें इसको चलाना पड़ेगा, तो command एक बर दुबारा देखते हैं, बहुत easy सी command है, npx, tailwind और input और output, ठीक है, इसको चलाते हैं, तो हम इसको run करते है, npx, tailwind, अच्छा एक चीज़ ध्यान रखेगा, सिर्फ tailwind नहीं है, यहाँ पे, tailwind CSS है, tailwind CSS, input file कहाँ पे है, तो input file का जो dot CSS, output file कहाँ पे चाहिए आपको, मुझे output file चाहिए, current directory के अंदर हमार पास dist folder है, और इसी के अंदर ही देदीचे, नाम देदेते हैं, style dot CSS, ठीक है, जैसे इसको आप run करेंगे, तो हम देखते हैं, कि यहाँ पे इसने rebuilding किया, और हमार पास एक style dot CSS file आ गई है, ठीक है, इसको link करके देखते हैं, तो हमने बोला कि ठीक है, यहाँ पे हम इसको link कर देते हैं, link colon CSS, और style dot CSS, ओ, मैंने style की spelling ही यहाँ पे गलत लिग दी है, ठीक है, अब गलत लिग दी है, तो obvious ही बात है, यहाँ तो इसको rename करिए, आप इसलिए rename ही कर लेते हैं इसको, style dot CSS, अब दूसरी बा generate हो गई है, ठीक है, तो हमने style dot CSS को यहाँ पे link कर दिया है, save करते हैं, वापिस से जाते हैं यहाँ पे, और obvious ही बात है, at least थोड़ा सा यहाँ पे top black आ गया है, क्योंकि यह जो class थी मैंने यहाँ पे लगाई, अगर मैं इस class को actually मैं cut करके body में inject कर देता हूँ, तो थोड़ा साखो का रहा हम मिलेगा, क्योंकि dark mode enable हो गया है, test यहाँ पे white है, इसके बारे मैं बाद मैं discuss करेंगे, but problem क्या है, अगर मैं आता हूँ यहाँ पे, बोलता हूँ कि यार मेरा जो text है, उसको भी white कर दो please, तो मैंने का ठीक है, अभी tailwind बहुत suggestion दे रहा है, फटा-फट मैंने पार generate होती है, तो सारी css नहीं है, जो आप generate करना चाहते हैं, वो ही है, पर क्या बार-बार इस command को runny करते रहेंगे, नहीं नहीं, आप यहाँ पे dash dash watch भी लगा सकते हैं, जिससे यह continuously watch करता रहेगा, कि क्या है, अब आप इसको minimize कर सकते हैं, अब मुझे नहीं देखना आप को आप automatically white कर दीजे, तो इसने text white कर दिया, एक और class में यहाँ पे देखता हूँ, जैसे की text dash 4 Excel, ठीक है, तो यहाँ पे text बड़ा भी हो गया है, यहाँ पे, padding margin भी आप दे सकते हैं, कि मुझे चाहिए margin चाहिए 5, अब मुझे पता ही नहीं margin 5 क्या होता है, margin 4 क्या होता है, तो जैसे आप लिखेंगे, तो देख सकते हैं, यहाँ पे आपको suggestion में जाता है, कि margin 4 का मतलब है तकरीबन 16 pixel, या फिर 1 RAM, अगर आप देंगे margin 6, तो उसका मतलब है 1.5 RAM या तकरीबन 4 pixel, तो देखा, कितना easy है यहाँ पे CSS लिखना इस तरीके से, तो margins आ गए हमारे पस, और यह हमारा proper installation setup हो गया है, तो हमने use तो पूरा का पूरा यही setup किया है, बट actually में तरीका थोड़ा सा लग है, और यह first command हमने install नहीं करी है, क्योंकि इसकी जरूत ही नहीं थी, तो यह था आपका चोटा सा installation process, अब एक चीज और हम यहाँ पे करेंगे additionally, चोटी सी चीज है, कि अब यह हमारी जितनी भी watch list है, वो क्या कर रही है, सिर्फ index.html को देख रही है, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, चोटा सा यहाँ पे configuration कर सकते हैं, rejects से या फिर regular expression से, यहाँ पे लिख देजिए asterick, अब क्या होगा, इस distribution folder के अंदर, जितनी भी html file होगी, चाहे उसको नाम क्योंकि हम कुछ 2-3 projects तो, या 2-3 pages तो हम बनाएंगी समझने के लिए, तो यह हो गया आपका basics की कैसे installation किया जाता है, interesting है न, मदा तो आ रहा है, तो अच्छा, एक interesting चीज और का आप हो बता हूँ, यह documentation तो हम पढ़ेंगे, installation हमने देख लिया है, editor setup भी हमने देख लिया है, क्योंकि वो करने के हमें जरूत नहीं है, हमने already install कर दिया है, और जितनी configuration थी हमने कर लिया है, prettier वगरा की configuration के आपको जरूत नहीं है, अब यहाँ पे हम pre-process और यह सब इसको कुछ पढ़ने के अभी हमें जरूत नहीं है, हम already optimize वगरा सब कर लेंगे, अब next video में हम पढ़ें जो भी जरूत पढ़ी, वही सीख लिया, foundation भी तो strong करने है, तो foundation के लिए हम कुछ चुट-चुटे videos में देखेंगे, कि actually मैं यह utility first, जो fundamentalist का मतलब क्या है, कहां मैं documentation पढ़ पाऊंगा, जैसे suppose करी मैंने आपको सब कुछ बता है, लेकिन मैंने border के बारे में हमें जरूत ही पढ़ी, मैंने बता है नहीं, तो कहां से पढ़ोगे, कहां से देखोगे, तो वही सब बताएंगे आपको, बट इस बार हम कुछ build करने वाले हैं, क्योंकि देखिए CSS और Tailwind के लिए आप कितना भी YouTube वीडियोस देख लीजे, courses पर chase कर लीजे, बट Tailwind असली में उसी को आता ह जो practice करेगा, और practice करने के लिए आपके पास बहुत सारे resources हैं, आपको चाहिए सिर्फ documentation, एक code editor और एक target, क्या आपको build करना है, हो सकता है आप Tailwind की website ही दुबार आप build करना चाह रहे हैं, हो सकता है आप Node.js की website को दुबार as a sample build कर रहे हैं, हजारों website, अगर आपको अभी भी target ही मिल रहा, तो सोच विचार करने के जरूत है कि actually क्या आप लेना भी चाह रहे हैं target, हजारों website से जिनको आप target समझ सकते हैं, तो इस वीडियो के अंदर हम use करेंगे Tailwind CSS और कुछ build करके देखेंगे, क्योंकि of course theory में हम कितना भी बात कर लें हैं, आप खड़े रहे हैं, प देखें, documentation बहुत बड़ा है, लेकिन आपको सारा documentation पढ़ने की दुरूत नहीं, आप सिर्फ वो search करिए जो आपको चाहिए, जैसे कि मुझे पता है कि मुझे text size के बारे में कुछ search करना है, अब obvious ही बात है, जो CSS पढ़के हैं, text size नहीं बोलते हैं, इसको font size बोलते हैं, आपको कुछ classes यहाँ पर पता लगेगी, zoom करते हैं, तो देख सकते हैं, text dash small भी है, base भी है, large, excel, 2xl और बाकी हमें suggestion में vs code अपने आप बता देगा, हमने install कर लिया है plugin, तो इसी तरह से हम search करते जाएंगे और अपना web page build करते जाएंगे, web page तो नहीं कहुंगा, जो components हम वो build करेंगे, क्योंकि हमें इसका foundation भी तो समझना है, तो अभी आपने देखा था जो documentation के अंदर foundation है, utility first क्या है, hover focus क्या है, responsive design क्या है, यह dark mode कैसे करते हैं, यह सब हम एक इसाथ सीखेंगे, बढ़ चुट-चुटे products बनाके या components बनाके, शुरू करते हैं, सबसे पहली चीज, अ text हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कैसे करेंगे, अगर आपने grid पढ़ा है, flexbox पढ़ा है, थोड़ा सा भी, तो यह बहुत यह असानन सब के लिए, मैं चोटी सी एक trick बताता हूँ, जादा बड़ा code भी नहीं है, बहुत चोटा सा है, तो हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले code editor प नहीं हुआ, क्योंकि हमने command ही नहीं चलाई, कि आप जितना भी हम tailwind CSS लिख रहे हैं, उससे output दो, हमारी input CSS के अंदर, या style.css के अंदर, तो यह हमारी simple सी command थी, npx, हमने tailwind utility को use करा, input file दी, कि यह हमारी input file है, output file आप generate करो please, यहाँ पे और watch, यानिकि continuously उसको देखते भी रह simple सी command है, continuously run कर लेते हैं, और यह बिल्ड कर रहा है continuously, तो अभी grid का implementation हो गया, अब जिनोंने भी grid पढ़ा है, उनको पता होगा कि एक property है, place content center, बस इतनी सी property लगा निये, और vertical area or horizontally center में आ जाएगा, लेकिन, लेकिन है यहाँ पे, दिखाता हूँ आपको, तो हम गए web पे, और देखा कि test center में आ गया, आप बठेटेश, आपने तो कहा था, horizontally और vertically दोनों से ही center में आना चाहिए, यह है, horizontally और vertically दोनों में ही center में है, but problem कुछ और है, आप देख सकते हैं, यहाँ से left to right तो है center में है, but top से bottom क्यों नहीं आया, क्योंकि आपके page पे content ही नहीं है, आपके page प रखता जाएगा, और center में आता जाएगा, अब page की height कैसे हम center कर सकते हैं, तो देखते हैं, एक property होती है, viewport की, viewport मतलब जितना भी मेरा device है, उसकी proper width ले लो, या फिर उसकी पूरी height ले लो, तो मुझे जादा नहीं पता था, मैंने सिर्फ उसका view लिखा, देखा, अच्छा viewport height ऐसे करते हैं, तो h screen to make the element span entire height of your viewport, viewport मतलब मेरी screen, चाहे mobile पे हो चाहे हैं यहाँ पे हो, हाँ यही तो चाहिए था मुझे, क्या class लिखनी है, h dash screen, अरे बड़ा ही असन था यह तो, चलते हैं वापिस से हमारे code editor पे, और यहाँ पर भी लिख देते हैं, कि ठीक है, जितन हमारे पास, center में हा गया है, तो बहुत ही असान है, अच्छा, responsive भी है, देख सकते हैं आप, तो ठीक है, तो यह हो गया हमारा basic काम, इसके अलाबा भी अगर आपको कुछ fun elements चाहिए, या कुछ इस तरह का चाहिए, तो आप कर सकते हैं, जैसे for example, yellow color चाहिए, मुझे 400 या 500 त यह सब तो basic है, आप भी कर सकते हैं, अच्छा, आप चलते हैं हमारे पास, कुछ और fun elements की और, जो हम actually में build करेंगे या पे, तो सबसे पहले क्या करते हैं, card बिल्ड करके देखते हैं, ठीक है, तो यह h1 तो हम यही रहने देते हैं, एक div हम create कर लेते हैं, इसको empty रखेंगे ह सिर्फ class theme लिखके छोड़ देते हैं, कुछ भी इसके अंदर नहीं डालेंगे, हम सब कुछ यहां अंदर लिखेंगे, तो simply एक div बनाते हैं, जिसके अंदर एक image डालते हैं, और right में कुछ text डालते हैं, चोटा सा जादा कुछ नहीं, PWLU का logo लगाते हैं, और दो text लिख दे reports भी तो चाहिए, ठीक है, तो Google पर जाके search करते हैं, PWLU logo और यह वाला logo ठीक है, यह यह वाला शायद creative comments पर है, तो the print नहीं यह वाला नहीं चाहिए, wiki comments हाँ, यह वाला चाहिए मैं, right click और copy image address वापिस से जाते हैं, और यहां पर image address पर डाल देते हैं, ठीक है, तो एक काम हमारा हो गया कि एक div के अंदर हमारे पास है, यह हमारा image, तो यह हमने content को segregate कर दिया, एक और div बना लेते हैं यहां पर, इस div के अंदर हम डाल देते हैं, सबसे पहले एक और div डाल देते हैं, ताकि हम उसके अंदर सारा का सारा हमारा content लिख पाएं, ताकि separate भी हो जाए, second div क CSS, ठीक है, और Tailwind CSS हो गया, फिर एक paragraph हम add कर देते हैं, जिसके अंदर लिख देते हैं, by इतेश there we go, ठीक है, तो यह हमने लिखा कैसा दिख रहा है, यह तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिख रहा है, और यहां पे जो div जो पूरा containerized है, उसको target कर रहा है, फिर हमने एक div रखा है content के लिए, और एक div रखा है हमने image के लिए, तो सबसे पहले इसको card की shape देते हैं, कोशिश करते हैं at least, तो सबसे पहले तो padding दे देते हैं, इसके अंदर तो देखे, small लिखने से 24RM की हमें मिलते हैं, करीब 38 pixels के आसपस, आपको अगर कम जादा करना है, आप कर सकते हैं उसके बाद सबसे important चीज, आपने देखा होगा, अगर आपको left और right दोनों से center इसको करना है, तो mx-auto यानि कि margin auto दीजे, left से भी और right से भी, तो mx-auto हमने class यहाँ पे लगा दिये, background भी देते हैं, इसका पूरा white ताकि easily हमें available हो जाए, इतना सब लिखने से क्या है, कि ठीक है, at least हमने margin दिया, यह सब दिया, background दिया, थोड़ा ठीक ठीक आया, इतना भी अच्छा नहीं आया है अब हम क्या कर चाते हैं, कि यह पूरा जो card है, थोड़ा से इसको rounded कर देते हैं, पता ही नहीं rounded तो कैसे करना है border को, तो search करते हैं, देखते हैं कि मुझे चाहिए border rounded, ठीक है, border radius है यहाँ पे, अच्छा, rounded, rounded MD, rounded LG, rounded full, अच्छा, बहुत सारी classes available है, देख सकते है, rounded full में पू पास rounded, none भी है, small, medium, excel, 2xl, 3xl, बहुत सारी variety है, excel ले लेते हैं, save करते हैं, और देखते हैं कैसा हमारे पास output है, ठीक है, काफी अच्छा लग रहा है अभी card, starting जहाँ से हम चलेते हैं, वहाँ से तो बहुत बेटर है, ठीक है, आप चाहें तो यहाँ पे shadow भी लगा सकते है ठीक, इसी तरह से, shadow lg, जैसा कि मैंने बता है, जैसे से और लिखेंगे, अब जैसे आपको अभी shadow का पता लग गया, आगे जाके future में आपको shadow search नहीं करना पड़ेगा, आपको पता है, shadow element होता है, तो जैसे से practice करेंगे, और videos देखेंगे, तो आपको पता लगता जाएगा अच्छा, एक चीज़ और हम यहां करते हैं, क्या करते हैं, flexbox introduce कर लेते हैं, ठीक है, हमने flex introduce करा, flex के साथ हम एक property यहां पर लिख सकते हैं, item center, start नहीं, अच्छा, flexbox अगर आपको पता हो तो flexbox में खेल दो ही चीज़ों का है, आपकी main access का और other access का, जो आपके devices होते हैं, इ तो सकते हैं, keyboard हेल गया था थोड़ा सा, जैसे कि आप देख सकते हैं, space है, तो यानि कि आपको margin right और margin left यह calculate हो जाता है, तो मैं 4 देता हूं, जैसे कि आप यहां देख सकते हैं थोड़ा सा, इसको मैं थोड़ा सा करता हूं, तो यह calculate हो जाता है, पूरा calculation के through space, basically कुछ भी न इस Tailwind CSS को एकी line में लाएं, और इसे तेश वादरी को एकी line में लेके आते हैं, तो ठीक है, try करते हैं इसको, सबसे पहले image के अंदर जाते हैं हम यह आपे, जादा classes लिखने की जरूरत यह नहीं है, आपको image में height और width define करीए और काम हो जाएगा, जैसे मैं लिखता हूं h-12 try करते हैं, तो देखिए, 3 RAM 48 pixels, ठीक है 48 pixels, similarly width भी देते हैं, width-12, अगर आपको छोटा बड़ा लग रहा है, तो obviously बात है 12 की जगे 13 करिए या कुछ और ratio दीजे, आपका काम हो जाएगा, ठीक है, काफी अच्छा लग रहा है देखने में, और अगर आपको लगता है कि और इसकी जगे हम कर सकते हैं, अच्छा ये जो div है, इसको भी थोड़ा सम classes add करते हैं यहाँ पर, ताकि इसको थोड़ा सा और करें, सबसे बेल तो text थोड़ा सा बड़ा करते हैं, यह text काफी छोटा है, तो हमें पता है कि text-excel कर देते हैं, ठीक है, to excel भी कर सकते हैं, excel try करके द तो हम paragraph को target करके उसको कम bold कर देंगे, override कर देंगे हमारी CSS को, text वैसे तो black ही है, but safety point के लिए आप यहाँ पर text black भी लिख सकते हैं, वैसे तो by default भी black ही है, इसको लिखने की कोई ज़रुत ही नहीं, but suppose आपको yellow करना है, कुछ भी या फिर हो सकता है, dark mode, light mode के लिए तयारी कर र slate 500, 600, 500 try करते हैं, ठीक है, 500 हमने try करा, और save किया, ठीक है, काफी ठीक ही लग रहा है, इतना ज़्यादा खराब भी नहीं लग रहा, अगर आपको लग रहा है कि इसका text थोड़ा सा बड़ा है, तो आप छोटा भी कर सकते हैं, text-base use कर लेते हैं, ठीक है, और इसको थोड़ा सो और बड़ा कर देते हैं, suppose 4xl कर देते हैं, तो 4xl काफी ज़्यादा हो गया, 3xl कर देते हैं, ये भी ज़्यादा बड़ा है, 2xl, हाँ 2xl ठीक है भी, ठीक है, आप इसके अंदर और भी properties डाल सकते हैं, और भी तरह से कर सकते हैं, but at least आपको अभी एक चीज़ का idea हो ग पनाने की कोशिश करिए हैं यहाँ पर, इसा तो नहीं है, बड़ देख सकते हैं, normal CSS में कितना time लगता है, लेकिन यहाँ पर हमने जो CSS लिखी है, CSS क्या लिखी है, थोड़ी सी तो CSS लिखी है, और बिलकुल हमारा icon यहाँ पर तयार हो गया है, इस तरह से, और भी हम बहुत स responsive design से क्या मतलब है Tailwind CSS का, तो थोड़ सी और प्रैक्टिस करिएगा, as the assignment में आपको छोटा सा एक assignment देता हूँ, यह तो card हमने बनाया, लेकिन क्या आप एक और card बना सकते हैं, जिसमें top पे पूरा ही image हो, और bottom के अंदर इस तरह से दो line लिखी हो, तो top के अंदर पूरा image चा सकते हैं, बहुत सारी मेज़े से internet पे online, तो यह as a assignment आप लीजे, छोटा सा करिए, photo कीच के LinkedIn पे डालिए, Instagram पे डालिए, PW को tag करिए, और बताइए सब को कि हाँ, आप सीख रहे हैं, और सीखना ची बात होती है, तो अब हम यहाँ पे कुछ और interesting चीजे करते हैं, Tailwind की, कह सकत है, एक बार state सीख गए, तो dark mode भी सीख ही जाओगा, अटमाटिक लिए, तो शुरू करते हैं, इस वीडियो के अंदर हम जादा नहीं करेंगे, सिर्फ दो ही चीजे discuss करेंगे, responsive design, जो कि समझ में आना बहुत जरूरी है, Tailwind के perspective से, और एक states को, पहले states सीखते हैं, क्योंकि ब रहेंगे, ताकि हमें बहुत आसानी से समझ में आ सके, बाकि आपके पास studio classes भी है, जैसे hover हो गया, focus हो गया, first child हो गया, required हो गया, before, ये सारी आपके पास जित्ती भी classes है, tailwind आपको सब देता है, hover, focus, active, तो जो भी आपको class चाहिए, वो सारी आपको यहाँ पे मिल जाती है, first, last, तो जितना भी CSS से selector से हम काम करते थे, वो यहाँ पे भी कर सकते हैं, चलिए, इतना तो हमें आ गया है, लेकिन अब इसका एक practical करके देखते हैं, क्योंकि code की theory थोड़ी ना समझ नहीं है, practical भी तो करना है, practical से जादा easily समझ में आता है, तो सबसे पहले मैंने ये class ली, जो div create किया था, इसको fold कर दिया है, ताकि ये disturb नहीं करे हैं, अच्छा, यहाँ पे आते हैं, सबसे पहले हम design करते हैं एक button को, ठीक है, इस button के अंदर लिखेंगे हम buy now, क्योंकि obvious ही बात है, सबस्यादा आप यही page बना रहे होंगे, जहाँ पे कुछ नगुश शॉपिंग ह होती है, देखते हैं, default button कैसा लगता है हमारा, तो यह हमारा default button, देखने को भी नहीं मिल रहा है, बहुत ही बहुत ही चोटा सा button है, जो कुछ भी नहीं कर रहा है, ठीक है, tailwind की classes से हम इसको improve करेंगे, तो लाते है class को, सबसे पहले तो क्या करते हैं, इसको एक background देते हैं, त ली हमारा पास है, क्योंकि class के अंदर grade लगावा है, वो सब बात की बाते हैं, बट अभी हमारा पास, over effect में कुछ भी नहीं है, बट एक button दिखाए दे रहा है, ठीक है, optionally वैसे करने की जरूत नहीं है, फिर भी आप चाहें, तो optionally text center दे सकते हैं, unnecessary class है, यहाँ पर देने की left और right पर, या फिर आप top पर देना चाहते हैं, तो suppose कर यह 2 है, जो कि आपको 0.5 रेम का दे देगा, या फिर आप चाहें, तो scroll भी कर सकते हैं, 8 pixel का, 20 का भी दे सकते हैं, आपको जैसा ठीक लगे, आप ऐसा कर सकते हैं, अभी के लिए ठीक है, ठीक है, इतना तो हो गया, text क थोड़ा बटन ठीक लगने लगा है, text का थोड़ा सा font हम कर लेते हैं, कहते हैं, इसको text base, आप चाहें तो Excel या और भी कुछ आपको रखना है, तो आप रख सकते हैं, मैं base पे रहूंगा, padding भी दे देते हैं, padding-to, हर तरफ से मुझे padding दे दो, to, तो ठीक लग रहा है, अभी तो Excel पे जाके और इसको बहुत ही rounded भी कर सकते हैं, ठीक है, बहुत ही rounded कर देते हैं इसको, अचा, अभी क्या है कि इसके अंदर कोई भी state नहीं है, यानि कि आपको पता नहीं लग रहा है कि button click कर रहे हैं, या नहीं कर रहे हैं, या इसके उपर mouse लेके भी जा रहे हैं, तो जैसे मैंने इसका background word किया है, तो मैं चाहता हूँ कि इसका text भी black हो जाए, तो hover white कर दिया, अब मैं इसका क्या करता हूँ, text black कर देता हूँ, तो ये इस तरह से हो जाएगा, text black, तो ये काम हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है, क्योंकि जैसे आप text black करेंगे, तो देखिए, यहाँ पे text पूरा ही black हो गया, ये change ही नहीं हो रहा है कभी, और ये भी कह रहा है कि, अरे आप कितनी बार CSS classes को same property को लिखेंगे, तो फ्लीज असा मत करिए, अगर आप चाहते हैं, ये impact सिर्फ hover पे आए, इसी तरह से syntax define है, बट अभी देखिए, कितना aggressively हमने इसको implement किया, और कितना आसान था, इसी तरह से आपके dark mode भी होते हैं, जैसे hover अपने आप में एक mode है, उसी तरह से आप define कर सकते हैं, कि अगर dark है, by default तो CSS जो है, वो सब पे रहेगी, लेकिन अगर आप चाते हैं, कि अगर किसी ने dark mode लिख रखा है, तो इस button का जो BG है, उसको हम कर देते हैं, red 600, तो save करते हैं, back जाते हैं, क्योंकि मेरा dark mode implemented है, तो इसलिए यहाँ पे हो गया, अभी मुझे इसका dark mode change करना पड़ेगा, I think कहां से होता है, dark mode profiles काफी काम हो जाएगा, बट आप समझ गए, जो मैं कहना चाता हूँ, कि इस dark mode को, अगर मैं पूरा system का जाके change कर देता हूँ, यह mode, तो हमारी यह वाली property कभी implement नहीं होगी, तो आपको समझ में आ गया है, basic कैसे होता है, ठीक है, यह तो हमारा हो गया पूरी कहानी, कि आपके पास कितने hover effects, या फिर इस तरह की states होती है, states अब में होती है, paragraph में भी होती है, button में भी होती है, हर element के अपने-पनी states होती है, अच्छा, अब आते हैं दूसरे topic पे, जो कि यह सबसे interesting, जहाँ पे लोग अकसर गलती करते है, responsive design, अब यहाँ पे क्या है, कि एक बहुत अच्छी line लिख रखिये, tailwind की, आपको बताता हूँ, tailwind क्या बोलता है, कि working mobile first, अच्छा, इस line का meaning क्या है, by default, zoom करता हूँ थोड़ा सा, by default क्या बोलता है tailwind, इस line का meaning क्या है, uses a mobile first breakpoint system, इसको देखने का बहुत यह असान तरीका है, क्योंकि अभी तक हम जो CSS लिख रहे हैं, वो mobile first ही लिख रहे हैं, कैसे, suppose करिए मैं आपके लिए कि यहाँ पे div बनाता हूँ, ठीक है, इस div के अंदर हम classes भी लिख देते हैं, कि मुझे चाहिए text center पे, और मुझे चाहिए एक और margin चाहिए y-axis पे 4, तो ठीक है, M8 से हमने फटा-फट classes लिख दिये, जादा कुछ इसमें है भी नहीं detail, अब लिखते हैं एक paragraph, जिसके अंदर हम डालते हैं, कुछ lorem के 3 या 4 words, 3 words डाल देते हैं, हमें फरक नहीं पढ़ता क्या है उसके अंदर, save करके document देखते हैं, ठीक है, यह है हमारा lorem ipsum, जो की दिखाई भी नहीं दे रहा है, अच्छा, अब interestingly, आप क्या देखेंगे यहां पे, मैं यहां पे कुछ classes लिखता हूँ, first of all लिखता हूँ text, उपस, ऐसे थोड़े ना लिखते हैं classes, ऐसे लिखते हैं, ठीक है, text-white, अगर लिख पाए तो, text-white यह लिखा, तो text-white लिख दे, अब आप देख रहे होंगे कि हाँ, text-white हो गया, इसमें क्या magic था, अगर मैं इसको responsive बनाता हूँ, तो भी text-white है, ठीक है, अगर करते हैं, तो आपको दिखेगा कि यह रहे आपके breakpoints, इसने बोला, आपके पास small है, medium है, large है, XL है, 2XL है, यह हमारे breakpoints है, 640 pixel यह, आप चाहें तो customize भी कर सकते हैं, इनको tailwind आपको breakpoints को customize करने की पूरी-पूरी छूट देता है, और तरीके भी देता है, लेकिन अभी मैं यहाँ पर नहीं जाता, ठीक है, अब मैंने क्या बोला, इसको बोला, एक काम करो, medium जब हो, तब लिख दो text-green, और इसके लावा जब small हो, तब लिख दो आप क्या करो, text-red, और red का भी हम variant चूज करते हैं, और यह 600, ठीक है, अब क्या है, इससे पहले कि हम example पे जाए, सबसे पहले God से देखेगा, Tailwind ने कहा था, हम mobile first approach है, यानि कि जो भी आप CSS define करोगे, वो mobile पे first implement होगी, फिर जैसे ही मैंने कहा text-wide, तो यह सबसे पहले implement होगी, सबसे चोटे breakpoint पे, फिर मैंने कहा, यहाँ पे small, तो इसने कहा, ठीक है, small पे क्या करूँ मैं, small पे करो, text-red, और medium पे क्या करो, text-green, तो इसको पढ़ते कैसे हैं, वो सबसे पहले देखेगा, मैंने कहा, smaller screen और उससे बड़े जितने भी हैं, उसपे क्या कर दो, red कर दो, medium और उससे बड़े जितने हैं, उसपे आप green कर दो, बताता हूँ, अच्छे से समझ में आएगा, आपको एक second रुकिए बस, यहाँ पे गए हम document पे, तो अभी क्या देख रहे हैं, green, क्यों green देख रहे हैं, क्योंकि मैंने कहा, medium और उससे बड़े जितने devices है, large, excel, 2xl, 3xl, जो भी है, सब पे green कर दो, तो यह text white क्यों नहीं implement हुआ, क्योंकि text white कहां implement होगा, automatically जो CSS लिखते हो, mobile सबसे छोटी screen के लिखते हैं, अब जैसे आपने कहा, small पे text red कर दो, नहीं नहीं, ऐसा नहीं कहा रहा है, यह कहा रहा है, जैसे breakpoint हिटो small, और उससे सारे बड़े लोग, उन पे red कर दो, तो बताता हूँ, देखे कैसे हुआ, तो सबसे पहले जैसे ही आपको इसको shrink कर देंगे, तो देखे, अभी यहाँ पे क्या है, वाइट है, क्यों वाइट है, क्योंकि text default white है, तो सबसे चोटी screen के लिए white लगा, अब कहां, जैसे breakpoint हिट करो small, और उससे बड़े, देखे, small जैसे जहां हिट होगा, यह small हिट हो गया है यहाँ पे, और उससे बड़े जितने हैं, वहाँ पे red कर दो, अगर वहाँ पे कोई rule नहीं define है, तो बड़े करते जाएं, यह red ही रहेगा हमेशा, लेकिन फिर मैंने एक और rule लिख दिया था, अच्छा, यहाँ पे तो लिखिए, लेकिन जैसे breakpoint हिट हो medium और उससे बड़ा, तो वहाँ पे green कर दो, तो देखे, green हो गया, अगर यहाँ पे मैं यह breakpoint नहीं लिखता, इसको cut कर देते हैं, एक second के लिए, और save करते हैं, वापिस जाते हैं, तो हमने क्या लिखा, सबसे छोटे के लिए तो white लिखिए, जैसे small breakpoint हो और उससे बड़ा हो, उन सब के लिए red लिख दो, तो देखे, जितना भी बड़ा करिए, आप red ही होगा यहाँ पे, ठीक है, screen को, और यहाँ पे हम वापिस इस point को ले आते हैं, कि medium जैसे हिट करो, तब आप green कर दो उसको, अब एक बार के लिए हम इसको भी हटा देते हैं, यहाँ पे, जो यह tailwind है, उसने साफ साफ लिख रखा है, कि tailwind जो है, mobile first class है, यानि कि जितनी भी हमने अभी तक CSS लिखी है, यहाँ पे जितनी भी, यह mobile first है, mobile पे यह काम करेगी, अगर आपको बड़ी screens पे override करना है, तो आप बड़ी screens की अब चिंता करिए, यह MD लिखके, small लिखके, Excel लिखके, तो देखा, काफी interesting है, मैं आया हूँ, तो interesting बना के जाओंगा, तो उमीद करता हैं, आपको यह पसंद आया होगा, अब क्योंकि हमें इतनी knowledge हो गई है, कि किस तरह से responsive लिखते हैं, स्टेट लिखते हैं, तो हम क्या करेंगे, next वीडियो के अंदर हम एक और card बनाएंगे, और इस बहुर हम card की दो variations बनाएंगे, यह small screen पर कैसा दिखे, और यह bigger screen पर कैसा दिखे, तो उससे आपको और समझ में आएगा, कि किस तरह से हम implementation कर रहे हैं, अभी तक हमने काफी कुछ सीखा, responsive design भी सीख लिया, states भी सीख लिया, अब वक्त आ गया है, उन सभी का implementation करने का, स्टार्ट करते हैं कुछ छोटे basics से, इसके बाद automatically speed हमारी बढ़ जाएगी, क्योंकि आपको सारी चीज़े पता होगी, बस आप देख रहे होंगे, और explore कर रहे होंगे, कैसे classes लिखी जाती और यह सब, बट यहाँ पर समझना बहुत ज़रूरी है, अब हम क्या करना चाहते हैं, हम simply card design करना चाहते हैं, card design में हम क्या चाहते हैं, कि mobile के अंदर card अलग दिखें, और desktop पे अलग दिखें, या फिर medium से large screens पे अलग दिखें, तो card हमारा जो mobile screens में होगा, वो क्या होगा, top और bottom होगा, यानि कि top पे हमारी image होगी, और bottom में हमारे text होगे, जितने भी text आपको महाँ पे लिखना है, इससे कोई फ्रक नी पड़ता है, एक है, दो है, या दस है, और उसके अलावा, जो बड़ी screens पे हमारे card होगे, उसमें हम चाहते हैं, कि left में हमारी image हो, और right के अंदर हमारा content हो, या जो भी text आपको लिखना है, अब इस तरह का design करने के लिए, tailwind सबसे easy है, क्योंकि by default, जो भी आप CSS लिख रहे होगे, वो automatically mobile के लिए होगी, तो मुझे specifically mention करना होगा, कि medium screen पे कैसे वो card design हो, तो बहुत ही simple है, असान है, करके देखते हैं, तो वापिस से मैंने यहाँ पे commands वगरा सब run कर रखी है, obviously सब भी हाँ पे run हो रहा है easily, यहीं पे हम card को design करेंगे, तो ठीक है, पहले start करते हैं कि card का basics किस तरह से करेंगे, तो एक simply div बनाता हूँ, उसके अंदर margin top में डाल देता हूँ 3, ऐसा क्यों, क्योंकि अगर मुझे मान लीजे कुछ H1 के अंदर मान लीजे lorem लिखता हूँ यहाँ पे में, totally मेरा full-fledged card है, इस div के अंदर मैं क्या करता हूँ, एक div बनाता हूँ, यह div होगा मेरा image के लिए responsible, आप चाहें तो image भी लिख सकता हैं यहाँ बट यह div responsible होगा image के लिए, अभी आते हैं image कैसे करेंगे, एक और मैं यहाँ पे div बनाता हूँ, यह div किसके लिए responsible होगा simply, जितने भी मेरा content होगा उसके लिए, तो एक बार link देते हैं यहाँ पे ताकि हमें थोड़ा सा idea रहे, यह तो होगा image के लिए, और यह वाला जो होगा, वो होगा content के लिए, एक div है, simply divide कर दिया, तो यहाँ पे image और content, अब आप देख सकते हैं, by default जो हो रहा है, वो क्या हो रहा है, image top पे और content bottom पे, तो यही तो चाहिए हमें mobile devices पे, medium और above पे क्या हो रहा है, वो बाद में decide करेंगे, अभी पहले, वो आप mobile के लिए design कर लेते हैं, ठीक है, अभी यह जो card है, वो card जैसा दिखी नहीं रहा है, विल्कुल, तो at least इसको card जैसा बना देते हैं, तो class यहाँ पर define करते हैं, तो कैसे होगा, सबसे पहले तो इसकी width define करते हैं, तो हम बोलते है, max width जो होगी इसकी, वो होगी small, small मैं हम देख सकते हैं, कि 24 RAM या फिर हमारा 384 pixels, बहुत है, अगर आपको लगता है, medium चाहिए, और चाहिए, तो आप उससाब से भी define कर सकते हैं, ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, mx-auto, although हमने अभी सब कुछ by default define कर रखा हैं, कि सब कुछ center में आ जाए, बट मैं चाहता हूँ कि बाद में भी कहीं ये card अगर use हो, तो ये center में ही रहे, इसलिए margin on x-axis auto कर दिया है, ताकि दों तरफ से center में आ जाए, ठीक है, इसके बाद मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले इसका background white करता हूँ, ताकि at least कुछ दिखे तो सरीफ मुझे कि क्या हो रहा है आपर, ठीक है, अभी देखने लगा है, अभी थोड़ा squarish है, थोड़ा इसको rounded करते हैं, थोड़ा जादा rounded करते हैं, तो मुझे पता है rounded xl भी है, 2xl भी है, xl try करते हैं, ताकि काफी rounded दिखे, ठीक है, काफी rounded हो गया है, थोड़ा जादा ही हो गया है, बट ठीक है, चलता है, ठीक है, next हम क्या करते हैं, अब define करते हैं, यह तो दिखेगा छोटे screen पे card ऐसा, बट बड़ी screens पे थोड़ा सा बड़ा दिखना चाहिए, तो ह आप चाहें, तो और भी बड़ा सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे, तो यह हो गया, अभी हमें यह नहीं दिखेगा card, क्योंकि content scanner नहीं है, तो यह हमारा छोटी screens पे है card, यह हमारी बड़ी screens पे है card, इस खेंडर content ही नहीं है तो इसलिए जादा कुछ हम देखने सकते हैं, बट हमें पता है कि medium screens पे मैंने डाला है, यहाँ पे max-w और 2xl यहाँ पे use किया है, तो impact क्या आने वाला है, अभी हमें नहीं दिख रहा है, बट दिखेगा बहुत ज़रूरी, या आप चाहें तो मैं इसको हटा भी सकता हूँ, थाकि हम थोड़ा सा image के उपर काम कर लें, तब हमें actually में असली impact पता लगेगा कि यह किस तरह से और क्यों काम हो रहा है, ठीक है, अब हम क्या करते हैं, यह तो हो गया हमारा card का division, बट इसको क्या है कि मुझे आगे जाके control करना है, अभी by default है image top पे और content bottom में, बट आगे जाके मैं control कैसे कर पाऊंगा इसको, क्योंकि इसके around कोई wrapper तो है ही नहीं, तो एक wrapper तो मुझे चाहिए इसके around, तो मैं क्या करता हूँ, इस पूरे के पूरे को cut कर लेता हूँ, ताकि मैं बाद में inject कर पाऊंगा flex properties, तो cut कर लेते हैं, एक और div इसके अंदर add कर देते हैं, ताकि एक wrapper मिल जाए और यह रहा, ठीक है, तो करते हैं actual image, और image का source भी, अब image का source यहाँ पर थोड़ी सी problem है, क्या है कि कोई भी image यूज करेंगे तो ओविसी बात है copyright आएगा, लेकिन आप क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं pexels, pexels एक copyright free image repository है, जैसे open source होता है, बहुत सारे लोग अपने images contribute करते हैं, royalty free है, truly royalty free, यानि कि आप चाहें, तो credit दीजे, अच्छी बात होती है देना, नहीं भी देंगे, तो भी चलेगा, आप production में, अपने money making में, या जहाँ पर भी use करना चाहे कर सकते हैं, users को कोई problem नहीं है, यहां के सकती commercial use भी कर सकते हैं, अब हम यहाँ पर कुछ यूज करते हैं, images, जो मैंने आप copy करें, image address, image copy मत कीजेगा, image address copy कीजेगा, आते हैं, यह हमने डाल दिया source, save करते हैं, obviously बात है, problem ही होगी, क्योंकि काफी बड़ी image है, इतनी बड़ी, और देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास, यह corners हमारे rounded नहीं हुए, image overflow कर रही है, तो हमें सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आते हैं, और लिखते हैं, overflow, देख सकते हैं, hidden भी है, auto भी है, इसको save करते हैं, और obviously हमारी image अब rounded हो गई है, ठीक है, छोटी screens पर देखते हैं, और बड़ी screens पर देखते हैं, अभी कोई difference नहीं आया, तो अब हम यहाँ पर क्या करते हैं, medium screens के लिए card, width में बड़ा हो गया अपने आप, लेकिन जैसे मैं छोटी screens पर जाता हूँ, card छोटा हो जाता है, तो आप देख सकते हैं, अलग-अलग हम design करना है, ठीक है, इतना ही नहीं, मैं चाहता हूँ कि यह जो wrapper मैंने लगाया था, ताकि मैं use कर सकूँ, इसके अंदर मैं flex use कर पा मुझे पता है कि यह by default इतना top और bottom है जो मेरा काम कर रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ कि medium screen जैसे ही आजाए आपके पास, तब आप flex लगाओ, वरना हम card को ऐसे रखेंगे, तो medium में हम क्या करेंगे, left में image रखेंगे, right में content, लेकिन short screens पे हम क्या करेंगे, top पे image और bottom पे, देख सकते हैं, किस तरह से हम design कर सकते हैं इन चीज़ों को, इतना भी difficult नहीं है, tailwind से तो especially easy है, अब इस image के उपर थोड़ी सी properties add कर लें, ताकि यह थोड़ी सी अच्छी दिखने लग जाए, height हम use कर लेते हैं, इसकी 48, और हम width भी इसकी 48 यूज़ कर सकते हैं, बड़ ठीक ह ताकि पूरी image इस तरह से define दे, वैसे by default भी यही दिख रहा है अभी, पर ठीक है, फिर भी safety के लिए, अब मैं चाहता हूँ कि medium height जब हो, तब क्या हो, height तो हो जाए full, ठीक है, और medium जब हो, तब width हो जाए इसकी थोड़ी कम, यानि कि 48 रख लेते हैं, आप भी कुछ भी number try क तो यह तो बात हो गई है, हमारी basic कि इस तरह से हमने image को design करा, अब यहाँ पर content भी design कर लेते हैं, content के अंदर क्या है, कि इतना जादा कोई difficult चीज ने, content बहुत easily कर सकते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर content में आते हैं, और इसके अंदर हमें class inject करते हैं, कि content जो है उसके पूरे को दीजे, padding of 8, अब आप देख सकते है, padding जब 8 का देते हैं, तो काफी 32 pixel की padding आपके पास add हो जाती है, तो काफी padding है मेरे पास, अभी सिर्फ content लिखा है, वर थोड़ा सा और text लिखेंगे इसके अंदर, सिर्फ इतने से काम दोड़ना चलेगा, चाहें त ना कोई problem नहीं है, अब इसको हम क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको change करते हैं, कुछ interesting classes में आपको दिखाता हूँ, first class में आपको बताता हूँ, uppercase, बस इतना ही करना है, और पूरा पूरा content आपका हो गया, uppercase के अंदर, चाहें तो use करिए, चाहें तो मत करिए, tracking भी आप कर tracking wider, तो देख सकते हैं, cards के बीच में spaces है, इतना जादो दिखाई भी नहीं दे रहा है, बट मैं आकर करता हूँ, इसको white कर देता हूँ, white, difference देखना भी थोड़ा सा मुश्किल है, बट ठीक है, text को small कर देते हैं, तो text dash sm, चोटा वाला text हम use करेंगे यहां पर, और color change करते है text dash indigo, indigo हम use करते हैं 500, ठीक है, और bold कर लेते हैं थोड़ सा, तो font dash semi bold, ठीक है, ठीक है अभी के साब से, बट देखिए, आपने क्योंकि कोई media query नहीं लिखी इस पे, तो छोटी screens में भी यही card है, और बड़ी screens में भी card है, आप चाहें तो text centers वगरा और भी properties आप add कर सकते है ठीक है, इस div के बाहरा आते हैं, इस div के अंदर यह content है, ताकि और इसको आप control कर सकें, अब हम इसके बाद क्या करते हैं, एक simple anchor tag यूज़ करते हैं, और इस anchor tag के अंदर हम क्या लिखेंगे, pound लिख देते हैं यहाँ पे तो, और लिखते हैं, tailwind CSS is amazing, once you understand the power of it, ठीक है, खाफ अच्छा sentence हो गया है, ठीक है, इसके अलावा मैं क्या करूँगा, एक और यहाँ पर content लिखता हूँ, कुछ paragraph के अंदर lorem words डाल देता हूँ, 20 के असपास, ठीक है, कुछ basic content लिखने के लिए, तो ठीक है, काफी अच्छा लग रहा है card, और यहाँ पर चाहें तो आप इसकी height यह link है, इसमें और भी classes add करते हैं, कि किस तरह से हम और कर सकते हैं, first of all इसको क्या करते हैं, block बना देते हैं, ताकि अपने आप में एक block रहे, उसके लावा हम क्या करते हैं, margin, top से 1 ले ले लेते हैं, आप चाहें तो और भी margin ले सकते हैं, text को large कर देते हैं, save करते हैं, टेक्सtı को हम ब्लाक कर देते हैं I am already black है भट ठीक है safety के लिए और हम क्या कर सकते हैं कुछ बफेक्त भी डाल सकते हैं जैसे आप को चाहिए होब के अंदर Lazer इसका हमें एक्स्ट डाश कालर जो है यह टेक्स्ट को हम क्या करते हैं black कर देते हैं glue कर देते हैं जैसा भी आप चाहें glue 700 कर देते हैं तो जैसे आप इस पर hover करेंगे अब तो आपका text यहाँ पर change होने लग गया है ठीक है इतना चलेगा और paragraph का भी आप चाहें तो और भी यहाँ पर properties add कर देते हैं ज़्यादा नहीं करूँगा बस दो ही properties add करूँगा कि margin जो है top से तो 2 मिल जाए और थोड़ा slate कलर हो जाए तो text dash slate 200 500 ठीक है तो text हमारा 500 हो गया है अभी थोड़ा card interesting लगने लग गया है छोटी screen पर भी interesting है आप चाहें तो इसको center में भी ला सकते हैं अगर आपका मन करें तो मुझे तो ऐसे ठीक लग रहा है ठीक है यह हो गया हमारा basic अब हम क्या करते हैं छोट इसी में आपको और techniques बताता हूँ यह जो power है ना इसको थोड़ा सा मुझे change करना है तो इसको cut करूँगा और span लिखता हूँ और उसके अंदर power लिखता हूँ अब इस span के अंदर भी आप क्या है classes add कर सकते हैं कैसे तरह की classes first of all आप background यूज कर सकते हैं तो bg-yellow 400, 500, 500 यूज करते हैं ठीक है यह तो हो गया basic लेकिन इससे काम नहीं हुआ है यह power कुछ जादा अच्छा नहीं दिख रहा है इस तरह से थोड़ी padding margin यह सब हमें add करना पड़ेगा अच्छा आप क्या कर सकते हैं suppose करिए आपको add करनी थी padding तो आपने का padding-3 तो padding-3 आपने का तो ठीक है padding-3 इसको मैं next line में ले जाता हूँ padding-3 से हमारे पास कुछ भी नहीं हुआ तो padding-8 करके देखते है अब padding-8 बहुत जादा हो गई है padding-4 करके देखें padding-4 बहुत जादा है padding-3 करके देखते है ठीक है लेकिन उतना मज़ा नहीं आया padding-2 करके देखते है तो कहने का मतलब यह कि कई बार आप ऐसे situation में आयेंगे जहां पर आप कहेंगे यार कोई सी भी padding इसकी नहीं जम रही है तो आप क्या कर सकते है इस dash के बाद आप एक square bracket लगा सकते है यह है एक variables type of variables आप बोल सकते हैं तो आप कहते हैं मुझे तो चाहिए 2 pixels की padding मेरे को यही perfect लग रही है तो आप save करके देखेंगे तो 2 pixels की आपको padding मिल गई है इसी तरह से आप और पर भी यूज़ कर सकते हैं जिसे मुझे चाहिए की padding चाहिए मुझे x-axis पे लेकिन मुझे exact padding चाहिए 14 pixels की तो आप जा सकते है 14 pixels instead of all उनके predefined variables को आप इसको use कर सकते हैं तो इस तरह की कुछ मुझे look मिल गई है जो कि मुझे अच्छी लग रही है भी तो ठीक है तो आपने देगा किस तरह से हम cards को design कर सकते हैं obviously बात है strategies बनानी पड़ेगी किस तरह से card design हो लेकिन हम देख सकते हैं हमने दो different card design करे हैं दोनों के अंदर images का अलग look है दोनों के अंदर alignment का difference है आप और भी चाहें तो और भी features add कर सकते हैं बट अभी आपको basic idea हो गया है कि किस तरह से tailwind को use करके आप responsive design बना सकते हैं जो की अलग behave करें mobile पे अलग यहां पे बट ऐसा नहीं है कि कोई predefined है कि यह automatically काम हो जाएगा और वैसी बात CSS है तो थोड़ा परिशान होना ही पड़ेगा थोड़ा सा trial and error hit method लगाने ही पड़ेंगे उसी के बाद ही काम होगा तो उमीद करता हूँ आपने अगर अभी तक Tailwind की सारे videos देखे होंगे जो मैंने upload करे हैं यहां पे इस channel पे और साथ में कुछ code किया होगा या फिर video के बाद में अगर थोड़ा भी code किया होगा तो at least 40 to 50% आपको confidence आ गया होगा कि हाँ ठीक है इतना मैं expert designer नहीं हूँ बट at least कोई webpage दे और enough time दे तो मैं बना ही सकता हूँ अगर आपको इतना confidence 40 to 50% भी आ गया है तो अभी के लिए ठीक है क्योंकि obviously बात है 100% confidence कोई tutorial देखने से या course देखने से थोड़ी आता है वो तो code लिखने से आता है तो इस video के अंदर हम क्या करेंगे हम code लिखेंगे थोड़ा सा बड़ा हो सकता है ये video क्योंकि हम काफी कुछ एक ही बार में देखने वाले हैं यहां पर जो कि ठीक भी आपको थोड़ा सा एक challenge भी मिलेगा थोड़ा सा घपराट भी होगी कि यह इतना बड़ा हमसे हो पाएगा क्या और धर-धर हम देखेंगे कि कैसे हम छोट-छोटी strategies को use करके हम पूरा एक web page बिल्ड करते हैं तो यहां पर आपके सामने ये web page है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि यह हम web page यहां पर बिल्ड करेंगे अब यह जो web page है यह इतना difficult नहीं है बड़ा ही आसान सा है हम देख सकते हैं इस web page को अगर हम divide करें कुछ portion में तो पहले हमारा top portion हो गया जहां पर सिर्फ हम navbar पर focus करेंगे अकसर लोग जब एक website को देखते हैं तो पूरी website को एक ही बार में देखते हैं अगर पूरी website एक ही बार में देखोगे तो आपको नहीं focus होना चाहिए कि इमेज कैसे आएगी इमेज कैसे shrink होगी यह सब हमें focus ही नहीं करना है first हम focus करेंगे navbar पर उसके बाद हम इस image पर focus करेंगे यह image थोड़ी सी interesting है यहाँ पर क्योंकि इसको जैसे ही हम shrink करते हैं अच्छा by the way यह original website नहीं है इसके साथ हम देखेंगे तो first portion होगा हमारा navbar second portion होगा इसको hero section बोल सकते है यह image section उसके बाद हमारा यह student section है जहाँ पर different students है यहाँ पर courses enrolled जो भी आपको data लिखना है icons के link में आपको directly दे दूगा यह PW के icons जो PW की website है आप चाहें तो right click करके वहाँ से भी ले सकते है inspect element करके बट मैं आपको directly link दे दूगा उसके बाद our product section है और हाँ of course ही बात है कि यह और यह section कुछ similar type से designed है बस difference ही है कि यहाँ पर 3 elements है यहाँ पर 5 elements है जैसे आपको shrink करेंगे तो automatically elements दूसरी row पे move होते है assignment भी मिलेगा कि आप इसको और improve कर सकते हैं जैसे अभी यह footer अच्छा लग रहा है जैसे इसको और mobile devices पर लाता हूं तो यहाँ पर ठीक है मामला लेकिन footer हमारा कुछ इस तरह से हो जाता है अब आप चाहें तो इसको इस तरह से भी रख सकते हैं आप चाहें तो इन सब को center पर भी ला सकते हैं बहुत ही असान सा assignment है कि सारे footers के जो element उनको center पर लाना है यह तो assignment की बात हुई इसको तो बाद में देखेंगे बट अभी focus करते है one by one अच्छा यह जो top bar है इसको design करना तो वैसे ही बहुत आसान है लेकिन यह जो mobile devices है उस पर हम क्या करेंगे सब कुछ हटा देंगे दो element रखेंगे एक अपना logo और यहाँ पर एक यह icon जो की clickable है अब यह जो icon है आप चाहें तो images भी use कर सकते हैं वैसे आप html entities भी use कर सकते हैं हम html entities यूज़ करेंगे आपका जो मन चाहें आप use कीज़े ठीक है तो चलिए इसको design करते हैं अब design की सबसची बात है कि हम बार-बार documentation का reference देखेंगे कि कैसे चीज़े होती है और इसमें कोई गलत बात नहीं अगर बार-बार आप documentation पर जा रहे हैं search कर रहे हैं तो हर बार आप एक नई class ही तो सीख रहे हैं और web development में cheating करना अला होता है especially अगर आप documents से cheating कर रहे हैं तो cheating तो नहीं कहूंगा थोड़ा अजीब word है वो but references आप ले रहे हैं ठीक है तो अभी आते हैं हम हमारी code file पे vs code यह रहा हमारा vs code अब अच्छी बात क्या है कि देखे क्योंकि मेरी command अभी भी यहां पर run हो रखी है यह तो ठीक है last day से कल से ही run हो रही है तो इसको मैं close करता हूँ अभी यह तो हमारे पास हुआ index page लेकिन आप गौर से देखे यह जो input.css है जो भी हम html लिख रहे हैं तो हमने एक setting कर रखे हैं यहां पर कि distribution के अंदर जितनी भी html file है सब ही एक साथ generate होती रहे और सब को monitor करते रहो तो पाइदा इसका यह है कि जैसे हमें distribution में जाके एक नई file बनाता हूँ इसका नाम देता है mpwhome आपका जो मन करें आप नाम दीजे कोई फरक नहीं पड़ता है और html तो क्योंकि हमारी configuration इस folder के सारी html document को देख रही है तो मैं यह same style.css file यूज़ कर सकता हूँ आप चाहे तो दूसरी भी यूज़ कर सकते हैं तो सबसे पहले exclamatory tab hit करते हैं इसका नाम हम यहाँ पर document ही रख देते हैं और link colon css styles ही refer कर रहे हैं style.css तो same ही file को refer कर लेते हैं यहाँ पर हम लिखते हैं pw skills web page design class design class तो नहीं है development class ही है designing तो नहीं कर रहे हैं ठीक है development class यह हमारे पास हो गया body अब सबसे पहले मैं क्या करूँगा क्योंकि अभी obviously बात है इसको हम उगर open करेंगे तो इसको stop कर देते हैं अभी इसको वापिस से open करते हैं go live please open हो जाए white page है obviously बात है किसी developer को white page पसंद नहीं है आके खराब हो जाएगी तो सबसे पहले हम यहाँ पे body के अंदर आते हैं और इसकी class change करते हैं कि मुझे background दो slate वाला ही background ले लेते हैं हम यहाँ पे थोड़ा सा बड़ा लेते हैं इस बार slate का number 950 के असपस तो कि अच्छा dark mode हमें मिलें क्योंकि हमारे पास वो command run हो रही है input css के through हमारी styling generate हो रही है तो यह proof भी है कि obviously काम हो गया है अब हम क्या करते है step by step चलते है सबसे पहले focus करते है nav bar पे तो हम लिखेंगे यहाँ पे nav bar goes here और इसको कर देते हैं हम comment हमारी यहाँ से nav bar start हो रही है तो सबसे पहले एक nav bar लेते हैं nav bar के अंदर हम क्या करते है कि कुछ elements लेंगे तो हम इन elements को wrap करेंगे मतलब तीन portion है हमारे पास first nav logo है बीच में हमारे पास कुछ links है या फिर आप ul elements कह सकते हैं और right side में हमारे पास एक button है तो simply तीन elements है हमारे पास तो यह हो गया हमारा nav अब इस nav के अंदर मैं क्या करूँगा सबसे पहले तो यहाँ पे एक div ले लेते हैं इसके अंदर मैं अपना logo डालूँगा तो सबसे पहले pw skills या आपको जो भी कुछ और नहाम लिखना आप लेख सकते हैं unordered element लेते हैं उसके अंदर li element होंगे तकरीबन तीन है हमार पास आप चाहें तो और भी ले सकते हैं same styling रहेगी home हो गया उसके बाद हो गया about us और उसके बाद हो गया contact us contact us ठीक है इतना portion हो गया अभी जो last portion है हमार पास उसके अंदर actually मैं दो element है बट अभी हम एक ही के बाद मैं बात करेंगे तो एक simply सी div ले ले लेते हैं हम यहाँ पे और इस div के अंदर हमार पास होगा div ही रहन देते हैं आप चाहे तो button को भी style कर सकते हैं बट मैं div को भी style कर दूँगा buttons की तरह login slash sign up ठीक है तो बन गया हमारा nav bar वापिस जाते हैं देखते हैं तो obvious ही बात है कुछ भी नहीं दिखेगा क्योंकि सब कुछ है यहाँ और एक साथ ही आ गया यह home और यह सब ठीक है तो इनको अब हम धीरे-दीरे styling करते हैं कि कि किस तरह से हम strategies बना सकते हैं नहीं बार के अंदर obvious ही बात है सबसे पहले तो यहीं बात करनी पड़ेगी कि सबसे पहले चाहिए मुझे width चाहिए full इसकी ताकि चाहिए मैं किसी भी devices पर हूँ width मुझे full चाहिए height भी मुझे mention करनी पड़ेगी क्योंकि नहीं बार की obvious ही बात है आपने guess करी लिया होगा कि जैसे आप इसको flex करेंगे फ्लेक्स तो काफी मामला हमारा ठीक होने लग गया है कि pw skills है second element में हमार पास home about us वगरा है और login sign up है ठीक है इतनी बात हो गई है अब एक और चीज हम क्या कर सकते हैं यहां पर दे सकते है justify between justify between जैसे हम देंगे तो ठीक है अभी हमारा मामला थोड़ा बहुत ठीक हो गया है यह home about us को और भी रेखना पड़ेगा क्योंकि इनका तो जो content है वो flex नहीं अभी तक वो अभी तक top to bottom ही है तो ठीक है इसके उपर भी आएंगे बट इतना मामला तो अभी ठीक है अचा उसके लावा क्या करते है पैडिंग देते हैं थोड़ी सी तो x-axis पर हम क्या करते है इसको पैडिंग देते है फोर की ठीक है मामला ठीक है तो हमें दिख रहा है कि दोना तरफ से पैडिंग जो pw skills के कोने में है वो पैडिंग आ गई है login sign up के भी यहाँ पर आ गई है अगर आपने गौर्ड नहीं किया था तो मैं वापिस देसको कट करके save करके जाता हूँ देखिए अब आपको दिख रहा है क्योंकि मैंने आपको notice करवा दिया है तो ठीक है पैडिंग ठीक है लेकिन medium और अबव पे थोड़ी सी और पैडिंग देते हैं तो obviously आपने देखा तो responsive डिजाइन में अभी जित्ता भी हम लेखा है वो छोटे डिवाइस के लिए लेकिन medium या अबव पे जाओगे तो क्या करो पैडिंग दो xxx पे 4 क्योंकि हमने trial tutorial ले लिया था तो अभी ये तो समझना बहुत आसान है तो ठीक है काफी थोड़ी जादा पैडिंग आ गई देखना थोड़ा सा difficult है बट देख सकते हैं आप जैसे smaller devices पे जाएंगे तो padding जादा है यहाँ पे जाते हमारी medium से padding थोड़ी स shift away तो यह तो exaggerate करना हो जाता है कि कभी कबार हमें समझ नहीं आता तो exaggerate करना वहाँ पे ठीक बात है कोई बुराई नहीं है इसमें ठीक है अभी बात करते हैं इस PW skills के लोगों की आप चाहे तो इसको wrap-up भी कर सकते हैं anchor या किसी tag में हम नहीं करेंगे हम simply text को थोड़ा सा ब detail width के अंदर, bold भी कर देते हैं अगर आप चाहें तो font bold देखते हैं ठीक है ठीक है ठीक ही लग रहा है आप चाहें तो इसको और थोड़ा सा top से bottom से और वो सब भी कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो आप आपकी मर्जी है totally आप इसका कैसा design देखना चाते हैं अगर exactly ऐसा ह करना है तो देखें यहां पर थोड़ा सा designing और हमारा change है और वेसी बात है जैसे से और हम करते जाएंगे इसके designs वगरा सब change होते जाएंगे एक और चीज़ हम यहां पर क्या कर सकते हैं आप चाहे तो हम एक इस पर top पे class लगा सकते हैं navbar पे काम करो मुझे सारे items center में चाहि यह बहुत सारे तरीके हैं करने के जैसे आपको ठीक लगे जैसे आप खमान करें आप ऐसे कर सकते हैं इसी को हम इतना छोड़ते हैं यह अनौर्ड़र आइटम है इसका सबसे पहले fix देखते हैं तो हम क्या करेंगे इसको class देता हैं सबसे पहले कि medium पे जैसे ही आओ वैसे आप फ्लेक्स करो, तो मीडियम पर जैसे ही फ्लेक्स करेंगे, सारे आइटम्स अलाइन हो गए है, थोड़ा सा स्पेसिंग भी दे देते हैं इसको क्योंकि काफी ज़्यादा पास-पास हो गए है, तो हम क्या करते हैं, इसको भी हमें इतना ही रहन देते हैं, चाहे तो इसके बीच में और कर सकते हैं या फिर हम क्या करेंगे इनकी जो margin से हम each element पर ही देंगे हम चाहें तो यहां पर भी दे सकते हैं justify between वगरा बट फिर size width भी define करना पड़ेगा तो वो नहीं करते हैं ठीक है अच्छा एक चीज और चाहता हूं मैं कि जो smaller devices है उस पर यह दिखे ही ना क्योंकि सिर्फ logo और यह सब दिखे तो बहुत ही आसान है आप क्या करो इसको बोल दो कि आप hidden रहेगा अब क्योंकि यह by default hidden ही रहेगा लेकिन medium पर आने के बाद यह flex हो जाएगा तो इसलिए medium और above devices पर दो दिखेगा लेकिन smaller पर गायब हो गया बड़ा simple है इतना कुछ difficult है ही नहीं ताहिम लगता है सोचने में लेकिन difficult नहीं है अब एक एक element पर आते हैं हम यहां पर तो हम क्या करते हैं cursor को multi cursor बनाते हैं तो click करिए यहां पर option key press करिए या फिर windows पर है तो alt key press करिए और multi cursor का थोड़ा सा use करते हैं एकी साथ लिखते हैं class क्योंकि सब में same classes लिखने वाली है margin देते हैं कि x axis पे हमें क्या करो margin दो तो dash square brackets चूज करेंगे custom margin देने के लिए 10 pixels देते हैं वैसे तो 10 pixels होता भी है बट ठीक है यहां पर 10 pixels हमने दे दिया और cursor भी change कर देते हैं कि cursor आप एक का login और sign up अच्छा इस login और sign up के अंदर क्या करते हैं सबसे पहले इस div को पकड़ते हैं यहां पर इसके अंदर कुछ classes refer करते हैं ठीक है classes क्या होगी इसके अंदर कि हम चाहते हैं कि आपने देखा होगा यहां पर कि यह login और sign up बटन रहता नहीं है smaller devices पे यह menu बन जाता है तो login sign up smaller devices पे चाहिए ही नहीं आपको ठीक है आसान है हम कर सकते हैं अभी तो देखा हमने कि इसको कर दो hidden लेकिन अभी क्या है hidden subclasses पे लगेगा तो क्या होगा यह गायब हो गया है ऐसा तो नहीं चाहिए मुझे hidden all time तो नहीं चाहिए medium पे आते ही जैसे ही आप आओ तो आप क्य इसको देते हैं कि padding कर दो x-axis पे 2 दे दो padding इसको y-axis पे 2 दे दो ताकि थोड़ा सा centerish रहे इसका background भी देते हैं तो indigo background देते हैं इसको कौन से number का दे 700 चूस कर लेते हैं अब 700 दिया है तो text को white करना पड़ेगा वरना दिखेगा ही नहीं ठीक है अब यह थोड़ा button जैसा ल बी बोल्ड कर देते हैं इसका font बोल्ड कर देते हैं और cursor भी pointer देते हैं यहां पर आपके उपर है cursor cursor pointer there we go ठीक है काफी हो गया लेकिन problem क्या है कि जब आप smaller devices पे जाते हैं तो यह गया हो जाते हैं तो इसा थोड़ी ना करना है तो smaller devices के लिए भी take down करते हैं तो हम इसी के अं अंदर में anchor tab create कर लेता हूं चाहिए तो direct भी दे सकते हैं कोई problem नहीं है इतना तो आप समझी गया है इसको अभी मैं कहीं point out नहीं कर रहा हूं यहां पर एक मैं entity कैसे लिखते हैं एम percent यूज़ करते हैं सबसे पहले उसके बाद एक यूज़ करते हैं pound sign again मुझे याद नहीं है notes में से देख रहा हूं मैंने भी website देखा ही है तो ऐसा मत समझेगा कि मैं को special genius हूं जिसको आता है आता है बट ऐसा नहीं कि हर टाइम याद रहता है हमेशा references देखते हैं और य hidden हो जाओ यार तब हमें आप चाहिए ही नहीं तो ठीक है लेकिन medium से छोटे devices पर क्या होगा यह दिखेगा बहुत छोटा दिख रहा है तो बड़ा था हम करी सकते हैं इतना तो हमें आता है सबको अभी ठीक है तो हम anchor के अंदर ही classes देते हैं आप चाहें तो बाहर भी दे सकत हैं तो ठीक है यह हो गया हमारा ठीक है टीक है एक बार हमने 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 एक ही चीज़ करिए हमने पच्छास चीज़े रहीं आफसे अब करेंगे सबसे पहले यहां जाते हैं और इसको बोलते हैं कि देखो अभी हमारा जितना अभी के लिए करना था वह हो गया है तो मैं यहां लिख देता हूं नैव बार ends here ताकि जब आप भी code files देखें तो आपको at least पता रहे कि कहां क्या हो रहा है आपने navbar देखा उसको कर दिया minimize तो आपको पता है यहां से यहां तक मेरा navbar का code है प्लड़ा सा cleaner architecture रहता है तो बाकी लोग को भी समझने में आसा नहीं रहती है अच्छा अब बात करते हैं हमारे hero section की या फिर image section की तो इसको हम header में wrap कर लेते हैं html5 के semantics से आप चाहे तो div में भी wrap कर सकते हैं कोई प्रावलम नहीं होगी बट header ठीक रहेगा अब header के अंदर कुछ classes है मैं directly लिख देता हूँ यहाँ पर w-full क्योंकि मुझे width चाहिए full और मुझे चाहिए height इसकी auto height खुदी ले लो आप ठीक है यह हो गया basic मेरा header अब इस header के अंदर क्या है actually में दो images है तो यह image हो गई one और यह image हो गई second mobile पे अलग image है और basic जो web है उस सकते हैं यहाँ पर upload banner और web, web के लिए यह image है और इसी तरह से हमार पास एक और image है उसको भी copy और paste कर देता हूँ ठीक है हाला कि इसकी जरूत नहीं थी मैं आपको एक अलग option भी बताऊंगा उसका थोड़ा सा hint दूँँगा ताकि आप और अच्छे से कर पाए अब यह हमार इमेज में थोड़ा सा problem है first वाले में तो देखता हूँ कि हमारे पास क्या है I think assets मैं दुबारा से इस image को ले के आता हूँ यहाँ पर copy करते हैं ट्राइ करते हैं शायर इस बार अच्छे से आ जाए नहीं होगे तो हम कोई और images कर लेंगे कोई फरक में करता ठीक है save करते हैं और यह image लोड करते हैं तो इस image में हमारे पास थोड़ा सा problem आ रहा है एक सेकिंड दीजे मैं images image को ले के आता हूँ आपके लिए अच्छा image तो आ रही थे actually मैं मैं उसको paste गलत जगे कर रहा था कई बार पढ़ाते time ऐसा हो जाता है तो ऐसी कोई problem नहीं है code debugging करना तो सभी को आना चाहिए क्योंकि ऐसे चोटे मोटे गलतियां तो सब करते हैं मैं इसको alt में लिख रहा था जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था मुझे source में इसको add करना चाहिए था ठीक है अब हमारे पास यह image भी है और यह image भी है अब दोने images एक साथ तो display मैं नहीं करना चाहता किसी भी case में तो हम क्या करते हैं simply images के अंदर कुछ classes add करते हैं तो दोनों में हम class add करते हैं ठीक है अब क्या है कि मुझे दोनों में चाहिए width तो full होनी चाहिए तो मैंने दोनों के अंदर width दे दिया कि ठीक है दोनों के अंदर width full रखो अब एक-एक के साथ बात करते हैं जो first वा तो hidden रहेगी, ये देखे, by default तो hidden रहेगी, जैसे आप medium breakpoint hit करते हैं, तब ये वाली image enter होती है, और तब से ही मुझे चाहिए, इसका मुझे reverse करना इस bottom image के साथ, तो ठीक है, इसको भी try करते हैं, तो इसको क्या बोलते हैं हम, कि जैसे medium breakpoint hit हो, आप क्या हो, hidden हो जाओ, ठीक है, by default पे medium से छोटे पे तो इस display है ये already, तो बस इतना सा लिखना था और काम हो गया, तो back आते हैं, तो ये हमारी image हो गई है, अब जैसे आप smaller पे आते हैं, तो ये image हमारी इस तरह से हो गई है, अच्छा, आप एक और काम कर सकते हैं यहाँ पे, अगर इस तरह की image नहीं है, जो कि जातर होगा, आपके पास क्या होगा, कि designer आपको ये right hand portion का तो image बना के देगा, left hand पे आप इस तरह की image नहीं रखते हैं, usually, आप सिर्फ text रखते हैं, तो उस case में आप क्या कर सकते हैं, कि by default तो ऐसा दिखे, लेकिन जैसे smaller devices पे आए, तो क्या करो, आप flex कर दो, आप flex के अंदर भी ऐसा नहीं है, कि flex करने से काम हो जाएगा, नहीं नहीं, तो जो reverse property है, वहाँ पे flex के आपके काम आएगी, ठीक है, यह तो हो गया हमारा basics, तो image section हो गया हमारा over यहाँ पे, तो हम comments तो लिखेंगे, यह obviously बात है, तो image section starts here, और comment किया, और इसी कोई copy कर लेते हैं, और बोलते हैं कि image section ends here, ठीक है, यह तो हो गया हमारा अभी, अभी जो next section है, उसका एक portion बड़ा interesting है, उसके बाद तो copy paste ही है, बाकी का, तो इतना कोई difficult नहीं है, ठीक है, यह है हमारा our students section, तो इसको बोलते हैं, our students section, और वैसी बात है, comment करेंगे इसको हम, ठीक है, अब इसके अंदर क्या करते हैं, हम सबसे पहले आते हैं हमारे पास basic div create करते हैं, इस div के अंदर क्या होगा, वो सब अभी हम discuss करते हैं, हम our student section define कर रहे हैं यहाँ तो यह कुछ इस तरह से हैं, अब यह design करना तो बहुत easy है, इसमें तो कोई problem नहीं है, यह जो आप yellow line देख रहे हैं, यह थोड़ा सा tricky है, एक बार आप देखेंगे तो हमेशा कर पाएंगे अपने बाद, तो उसमें कोई problem नहीं है, अब ही मैं क्या करता हूँ, इसको copy कर लेता हूँ, थाकि मुझे लिखना नहीं पड़े, बाद में, सबसे पहले इस div के उपर कुछ classes लगानी पड़ेगी, वरना तो काम नहीं होगा, क्योंकि आपने आप देखा था, यहाँ पर तो width 100 करते हैं, 100% width आ गई हमार पास, अब हम introduce करते हैं flex property, और इसके अंदर specially करेंगे flex wrap, ताकि automatically wrap होता जाए, और हम क्या करेंगे, flex column भी यहाँ पर देता है, flex dash column, ठीक है, और उसके अलब हम देते हैं, यहाँ पर items जितने हैं हमार पास, तो क्या करेंगे, items center, त सारे text को भी center में ले लेंगे, ताकि वैसे तो आप justify content भी लिख सकते थे, बढ़ ठीक है, text center से काम हो जाएगा, और padding देंगे 10 की, ठीक है, अभी और देखेंगे हम किस तरह से, यह तो हमारी हो गई basic outline जो container होगा हमारा, अब इस container के अंदर क्या चाहिए, मुझे एक और यहा चाहिए मुझे, तो first हमारा div हो गया, जो कि हमारा text और हमारी line को contain करेगा, तो पहले हम इसके अंदर content डाल देते हैं, तो यह हो गया हमारे पास, इसके अंदर एक paragraph, और paragraph के अंदर हम यहाँ पे डाल देते हैं, यह अपना text, और जो दूसरी आपकी line है, surprisingly, वो actually में एक div है, जिसकी border है, बस, इतना ही है, तो यह आगया हमारे पास, देखते हैं कैसा हुआ, तो हमारी pw skills का web page, तो देख सकते हैं, कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है अभी, यह रहा, pure hard work, no shortcuts, तो ठीक है, center में तो आगया जैसा चाहिए था, बट styling करनी पड़ेगी, styling काफी करनी वैसे करने की जरूत नहीं है, but just for option case, maybe कभी कुछ और mode, dark mode या कुछ और design कर रहे हैं, तो हम इसको करने, although करने की जरूत नहीं है यहाँ पे भी, क्योंकि already जो properties हैं, वो सब add हो रही है, लेकिन यहाँ पे हम वापिस से यह सारी properties लगाएंगे, item, center और यह सब, यह क्यों, क्य वारा यह जो div है, इसके अंदर भी दो चीज़ें, उनको भी मैं flex की properties देना चाहता हूँ, और flex की properties outer container पे ही mostly दी जाती है, इसलिए मैंने यहाँ पे इन classes को repeat करा है, तो ऐसा नहीं कि यह code repeat है, यह actually intentional है, ठीक है, तो flex मैंने column दे दिया है, item यहाँ पे center पे कर दिया है, अब क columns दिया है उनको, ठीक है, paragraph को hit करते हैं सबसे पहले, अब इसी बात है class, सबसे पहले तो text change करेंगे, ताकि मुझे दिखाई दे वो, text dash indigo, indigo हम use करते हैं 800, आप चाहें तो दूसरा भी use कर सकते हैं, font को कर दीजे bold, और text को थोड़ा बड़ा भी कर दीजे, करीब तकरीबन 3 Excel कर लेते हैं, ठीक है, और इसके लावा और क्या करें, ठीक है, ये हो गए हमारे पास, pure hard work, no shortcut, हम क्या करेंगे, इस text को थोड़ा सा और बड़ा कर देंगे, हमारे पास छोटी screens पे आप चाहें तो, या फिर हम चाहें तो और थोड़ा सा, थोड़ा सा changes करके देखते हैं, त मैं क्या करता हूँ, medium point जैसे hit करो, और उससे above हो, तो आप क्या करो, text को और बड़ा कर दो, तो इसको 4 Excel कर दो, तो आप देख रहे हैं, कैसे हमारी सोच पहले mobile पे जा रही है, और उसके बाद मैं बड़ों के लिए एक media query लिख रहा हूँ, तो यही तो है, Tailwind का कि आप सबस element center पे रहे, तो ठीक है, अभी थोड़ थोड़ा दिख रहा है, अब interestingly इस div को तयार करते हैं, यह div बड़ा ही interesting है, actually मैं आपको इसके अंदर content चाहिए ही नहीं, क्योंकि हम सिर्फ इसकी border property यूज़ करेंगे mainly, तो इसको लेते हैं class, इसकी width मुझे full नहीं चाहिए, तकरीबन 36 के असपास ही चाहिए, आप चाहें तो trial and hit भी कर सकते हैं, जो की 144 pixel के असपास है, आप चाहें तो 50% भी ले सकते हैं, आपको जैसा लग पसंदो, मैं अभी 36 पे जाता हूँ, height मैं इसकी 1 ही लूँँगा, 1 जो की ठीक है, 4 pixel के असपास है, अब भी क्या करेंगे, इसको border द देंगे अब, तो yellow का use करते हैं, 400, ठीक है, अब जैसे ही आप यह देंगे तो देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमें चाहिए था exactly वो आ गया है, position उसकी correct नहीं है, बट ठीक है, जितना चाहिए था वो आ गया है, तो सबसे पहले क्या करो, margin देदो, top से 2 का, तो जैसे margin दोगे ठीक है, अभी almost जैसा चाहिए, वैसा लगने लग गया है, rounded भी दे देते हैं, ताकि थोड़ा सा rounded लगे, क्या करें, small दें, excel दें, large दें, 2xl try करते हैं, ठीक है, अभी वो एक line सा लगने लग गया है, ठीक है, अब क्या करता हूँ, कि थोड़ा सा यह margin है, यह ठीक है, यहा margin चाहिएगा, यहाँ पर, ठीक है, हम क्या करते हैं, कि जैसे ही आप medium device हिट करो, तो क्या करो, margin top से 4 कर दो, mobile devices पर 4 काफी हो जाएगा, बट यहाँ पर ठीक है, अच्छा, और क्या करेंगे, इसके अंदर भी हम क्या करते है, margin bottom भी देते हैं, 12, ताकि जो भी हम और add करने वा पर कुछ cards, जैसा कि हमने देखा था, यहाँ पर यह cards है, इन cards को add करते हैं, बड़ा यह आसाने cards को add करना भी, तो ठीक है, यह तो हो गया हमारा basic काम, अब देख सकते हैं, क्योंकि यह जो outer student section था, इसके दो पार्ट थे, first यह div हो गया है, मैंने कहा था, कि यह जो first है, यह प इसके लिए भी हम क्या करेंगे, simple सी कुछ classes देते हैं, अब तो आप classes समझी गए हैं, तो मैं direct ही हाँ पर देता हूं, कि width तो मुझे चाहिए, full, और इसके बाद, obviously बात है, flex चाहिएगा, flex wrap भी चाहिएगा, ताकि वो wrap हो जाएं खुदी, और इसके बाद justify evenly चाहिएगा, अ और देख सकते हैं, कि क्या actually मैं आ रहा है, obviously बात है, देखना थोड़ा सा मुझकिल है, बट यह test हमारा center पर आ रहा है, और भी इस तरह के होंगे, तो वो side by side आते जाएंगे, ठीक है, तो अब इसको यहां से करते हैं, remove, एक लिखने है div, और ठीक है, यह हमार पास div है, इस div plus courses, और यह 600 plus courses हैं, और different courses, तो यह हो गया different courses, image भी हमें चाहिए, तो images मैं notes से लूँगा, क्योंकि images हमारे पास SVG image है already, तो जाते हैं यहां पर, और यह हमारी हो गई image, ठीक है, अभी क्या है, उतना बढ़िया तो नहीं लगेगा, जितना हमें चाहिए, बट ठीक है, आप द करते हैं, इसी को भी basically target करते हैं सबसे पहले, तो सबसे पहले इस पर class add करते हैं, कि मुझे क्या चाहिए, आपकी width fix चाहिए, करीब 46 के आसपास की, आपको कम जादा लगे, तो आप कर सकते हैं, definitely, 46 की width चाहिए मुझे, तो 64 क्यों सजेस्ट कर रहा है, यहां पर, ठीक है, मै यह by default हमेशा ऐसे ही रहेंगे अब, ठीक है, उसके अलावा items को भी center में ले आते हैं, तो items center हो गया है, margin, bottom भी ले ले लेते हैं, 12 का, ठीक है, आप चाहें तो लीजे, चाहें तो मत लीजे, कोई फ़रक नहीं है, image के अंदर हम करते हैं, image को थोड़ा सा बड़ा करने ही कोश करते हैं, तो यहां पर class लिख सकते हैं, height और width आदे ही सकते हैं, width दे देते हैं, 44 और height भी 44 ही देते हैं, आप के उपर है, आप जैसा चाहें, ठीक है, लेकिन इतना तो हो गया है काम, लेकिन अभी यह जो text है paragraph है, इसके अंदर थोड़ा सा काम करना पड़ेगा, ठीक है, इ जो गया है, तो ठीक है, अभी दिखने लग गया है कि ठीक है, इसी तरह का कुछ चाहिए, अब यह वाला जो text है, इसको भी change करना पड़ेगा, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, इसमें हम सिर्फ सेमी properties यूज़ करेंगे, multi cursor यूज़ करना चाहिए था, बर ठीक है, text को भी ह आपको अगर अच्छा नहीं लगे तो आप 2xl पर चल जाईएगा, उसके लावा हम क्या करते हैं, font को भी bold कर देते हैं, और text को हम क्या करते हैं, थोड़ा से grey कर देते हैं, तो grey options भी हैं, तो grey 500 पिक कर लेते हैं, यह हमारे पास हो गया, almost same, अब हम क्या करेंगे, क्योंकि म मैंने div बनाया है मेरा, sorry, यहां से यहां तक, इनको हमें थोड़ा sort text align कर देना चाहिए, ताकि थोड़ा ठीक लगे, ठीक है, अभी उसके अंदर लग रहा है पता, कि ठीक है, कहां से कहां तक है, तो अब मुझे कुछ भी नहीं करना है, अब मुझे बस इसको copy paste करना है, तो इसको देखते हैं हम यहां पे, तो simply इसको मैंने किया, यहां से copy और किया paste, paste, save किया, बन के आपका काम, अभी सिर्फ इसके अंदर icons change करना है, icons में मेरे notes से ले के आता हूँ, तो second हाँ, यह रहे मेरे notes, images, images for tutorial, यह रहा, तो सबसे पहले हम जाते हैं first और यह रहा second, तो यहा और इसको copy करते हैं, और इसको change कर देते हैं, ठीक है, save किया, ठीक है, हो गया हमारे पास काम, अच्छा, आप इनका text change करना है, यह तो आपके लिए assignment दे ही सकता हूँ, मैं छोटा सा, अगर नहीं देना तो कोई बात नहीं, जादा कुछ नहीं है, आपको बस यहां से copy तो कर students enrolled, copy किया, और इसको भी paste किया, ठीक है, same ही तो design है उसका, फिर हम गए 10,000 plus successful transition पे, तो यह हो गया है, जो भी आपको number लिखते हैं, आप लिखिए यहां पे, कौन ही मना कर रहा है आपको, ठीक है, तो यह हो गया हमारे पास, that's it, यह content तो वैसे भी content writers ही दे रहेंगे आपको ठीक है, अच्छा, यह तो हो गया हमारा काम, लेकिन आप दूसरा काम क्या है, यह our product design करना, अब क्योंकि आपने यह समझ लिया है कि उपर का value कैसे design हुआ है, यह our product design करना तो और भी आसाम है आपके लिए, देखें कैसे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस div को भी close कर देते ह है, यह हमारे पास हो गया div 1, div 2 और div 3, और यह हमारे पास हो गया है major division, तो दो portion में divided था, first div, second div, ठीक है, इतना समझ में आया, अब यहाँ पर मैं यहाँ लिख देता हूँ, our students section ends here, ठीक है, हो गया काम हमारा, ठीक है, बोला था ना, एक बार में एक target करो तो बहुत ही आसान है, हाँ, time जरूर लगता है, हो सकता है, आपको मेरे से जादा time लगे, मुझे भी बहुत time लगा था, first time design करने में आपको भी लगेगा, अब यहाँ पर हम क्या करते है, product section डिजाइन करते है, तो यह हो गया हमारा, थोड़ा सा space, ठीक है, our product section, अच्छा, product section में क्या करना तो ठीक है, यह आगया हमार पास, ठीक है, आदा काम तो होई गया है, यह जो first division है, यह वालो तो as it is यह, तो इसको उठाते हैं, copy करेंगे, और इसको करेंगे यहाँ पर paste, अब क्या है, यह pure hard work की जगए, यहाँ पर क्या लिख रखा है, content writer ने कुछ दिया है हमें, यह तो ह our products कहा ही था, बहुत ही आसान है, ठीक है, यह बन गया आपका our products section जैसा हमें चाहिए था, अच्छा, अब क्या करेंगे हमें, एक और यहाँ पर div बनाना है, तो एक div तो यह हो गया, दूसरा div भी आप चाहें, तो यहाँ से copy कर सकते हैं, क्योंकि वो भी exactly same है, बर चलिए, थ आपको ठीक लगे, एक card design करते हैं, यह design करना तो आपको आई गया होगा, column करना है, flex, वही basics है, तो ठीक है, चलिए design करते हैं इसको, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो दूसरा वाला हमारा पूरा होगा, तो उसको पहले हम outer box लेके आते हैं, तो ठीक है, यह हो गया हमारा outer box, copy करते हैं इसको, और इसको करते हैं, paste, ठीक है, यह हो गया हमारा outer box, Davis ने खुद ही लिख दिया है, thank you so much, इतनी help करने के लिए, अब यहाँ पे मैंने लिखा था flex full, इसको हम थोड़ा सा change करते हैं वापे से, थोड़ा सा study करने के लिए, कि square brackets में सिर्फ number ही नहीं आप percentage percentage भी लिख सकते हैं, जैसे मैं चाहता हूँ, 90% तक ही इसका width रहे, 80% जैसे आपको ठीक लगे, आप ऐसा ही लिख सकते हैं, और मैं इसको क्या करता हूँ, height भी दे देता हूँ, यहाँ पे, last time नहीं देती, तो height auto कर देते हैं, कि जितने आपको जरूत हो, उत्ती height आप ले यहाँ पे, ठीक है, यह हो गया है, flex है, flex wrap है, justify evenly की जगे, around करके देख लेते हैं, आपको जैसा ठीक लगे, around और evenly इसके बारे में नहीं जाओंगा, यह flex box का topic है, छोटा सा difference होता है, last की जो corner spaces है, वो होते हैं और वो नहीं होते हैं, तो बाकी आप research करिए, ठीक है, अब design कर lab है, और यहाँ पे कुछ text है, तो ठीक है, यह हो गया हमारा outer div, जिसको हम बोलेंगे card कर div, उसके अंदर हम लेंगे एक image, ठीक है, image ले ली है, उसके बाद एक paragraph लेंगे जहाँ पर आएगा pw skills, लिखी लेते हैं यहाँ पर जब इतना करी रहे हैं, तो pw skills lab, ठीक है, एक और paragraph copy करते हैं, by the way, यह जो copy है न, option की, shift की और down arrow से copy, मतलब duplicate हो जाता है, अगर आप Mac पे हैं तो option की, और अगर windows पे हैं तो alt की, simple है, यह content भी हम ले आते हैं यहाँ से, क्योंकि मैं तो नहीं लिखने वाला इतना सारा, ठीक है, तो copy paste करते हैं यहाँ पर, यह की हमने paste, ठीक है पूर के आसपास दे देते हैं, आपको जैसा चाहिए, उसके बाद हम flex देंगे, क्योंकि अंदर के elements भी तो control करने हैं, फिर देंगे flex column क्योंकि एक के उपर एक चाहिए हमें, तो ठीक है, उसके बाद items center करेंगे यहाँ पर, क्योंकि सारे items मुझे center पर चाहिए हमाँ पर, margin bottom देते हैं 12, ताकि bottom में अगर कुछ और values आए, तो वो भी ठीक रहे, क्योंकि first card पर मैंने border दे रखा था, तो यहाँ पर भी देते हैं, कि border चाहिए मुझे white की, सिर्फ white की देने से border, border नहीं दिखाई देगी आपको, देख सकते हैं, आप यहाँ पर भी white की border, अच्छा भी तो PWSKILLC Lab आया है, यहाँ पर यह रहा, तो सिर्फ white की border देने से border नहीं आती है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपको border की width भी बतानी पड़ती है, कि मुझे चाहिए border 2 की, तो जैसे ही आप करेंगे, अब border दिखाई देगा, must have properties है, rounded भी कर देते हैं इसको थोड़ा सा अब मैं यहाँ पर लेकर आता हूँ एक image, तो यह रही हमारी image, तो ठीक है, लगने लग गया है card जैसा, अब text को आपको sign करना है, तो text को styling करना सबसे easy काम है, सबसे पहले देते हैं text को 3XL, अगर छोटे devices पर आपको देना है तो आपको पता है, medium लगाना है, छोटे पर हम लिकी रहे हैं वहाँ पर, उसके लावा हम यहाँ पर करते है, font-bold और text-white, save करके जाते हैं, तो ठीक है, काफी जादा बड़ा हो गया है, तो हम क्या करते हैं, यह जो दूसरा वाला है, इसको हम दे देते हैं, text को Excel, 3XL की जगे, ठीक है, और white भी यहाँ पर ठीक नहीं लग ठीक है, आप चाहें तो उसको और भी छोटा कर सकते हैं, अगर आपको यह थोड़ा सा bother कर रहा है, Excel तो आप large, medium, जैसे भी आप चाहें, आपको ठीक लगे, ठीक है, यह तो हो गया हमारा basic, कि ठीक है, इसी तरह से card design होगा, अब हमें कितने card चाहिए, गिन लेते हैं, हमें चाहिए, one तो हो गया है, two, three, four, five, ठीक है, जी, five cards चाहिए, तो यह हमारा card है, यहां से, ठीक है, देखने पहले, यह वाला पूरा card है हमारा पास, तो ठीक है, अब क्या करिए, shift key press करिए, अगर आप mac पे हैं तो option की, windows पे हैं तो option की, या alt की जिसको आप बोलते हैं, और down arrow प्रेस करना है, तो one तो होई गया है, five चाहिए, total, तो one हो गया है, two, three, four, five, that's it, keyboard shortcut पता है, तो बहुत यह असान है, यह हमारा webpage आगया है, अब बाकी में क्या border नहीं है, तो obviously बात है, border हटानी पड़ेगी जाके वहां पर, तो ठीक है, यह भी करते हैं, तो हम गये यहां प ठीक है, save कर दीजे, यह हमारा जैसा था, वैसा ही आगया है, icons, obviously बात है, अब icons लाने पड़ेंगे, तो ठीक है, एक एक icons लेके आता हूं, देखते हैं, second है job portal का icon, ठीक है, job portal का icon लेके आता है, तो यह रहा job portal का icon, अच्छा हो, मैंने सारे icons एक साथ notes में लिख लिएते, वह बाकी का भी आप इसी तरह से कर सकते हैं, बाकी सब का मैं नहीं करूंगा यहाँ पर, मैं सिर्फ यहाँ पर क्या करता हूं, copy paste करी देता हूं, आपके लिए text बढ़ना आप कहेंगे, कि पूरा नहीं पढ़ाया, पढ़ा तो दिया है, बट थोड़ा सा, आप यालस कर रहे है थोड़ा सा मैं भी कर रहा हूं, ठीक है, तो थर्ड हमार पास icons यह रहे, थर्ड आइकन कापी करते हैं, और यह थर्ड आइकन यहाँ पर paste कर देते हैं, ठीक है, देखते हैं, थर्ड क्या है हमार पास, थर्ड है हमार पास, यहाँ पर है, थर्ड यहाँ पर text है ही नहीं, experience portal ह actually, मैं यहीं से copy paste कर लेता हूँ, ठीक है, copy किया, और यह हमारा हो गया experience portal, save किया और experience portal का text भी हाँ से ले लेते हैं, ठीक है, copy यह तो बड़ा असान रहा, ठीक है, यह हो गया हमारे पास, ठीक है, save, और यह वाला better है, क्योंकि यहां पे text हमने अच्छे से design करा है, border border हटाना हटा देते हैं, तो I think यह dev का भी काम हो गया है, ठीक है, और अब हो गया हमारे पास, next चाहिए, next चाहिए हमारे पास, pw skills, okay, next यहां से मिलेगा, affiliate, पैसे कमाने का जरिया, affiliate, ठीक है, यहां पे affiliate लिख देते हैं, और text क्या चाहिए, explore, ठीक है, copy, और paste, ठीक है, यह भी हो गय आए, border border हटाना वापिस से भूल गए, इसको भी हटा देते हैं, अब तो सिर्फ basic है, इसमें कोई सोचने वाली बात नहीं है, अच्छा, यहां पे भी एक icon है, नया हमारे पास, तो icon भी use कर लेते हैं, जब नया दे ही रखा है, designer ने हमें, तो हम use ही करेंगे, ठीक है, अच् ही बचा है, ठीक है, जब इतना करी दिया है, तो एक और कर देते हैं, तो यह हो गया हमारा, hall of fame, copy, और इसको कर लेते हैं, paste, और उसके साथ text क्या है, our students, जो भी text, content writer ने दिया है, यह text हमने कर दिया, paste, और एक और final icon है, ठीक है, इतना काम किया है, तो इतना भी करी लेते है ठीक है, तो यह एक icon है, और यह हमारा हो गया icon, यह paste, save, देखते हैं कैसा दिख रहा है, ठीक है, first और last है, hall of fame, इसका मैं यहाँ पर design यह जो border है, नहीं अठा रहा हूँ, यह आपके लिए है, as exercise, कि फ्लीज आप इसको हटाइए, और बताइए मुझे कैसे हटेगा, मैं यह पर end कर रहा हूँ इसको, ठीक है, अभी हमें एक last design करना है footer, तो सारे यह हो गया हमारे पास divs, आप चाहें तो और भी लगा सकते हैं, क्योंकि हमने flex wrap दिया है, तो ओविस ही बात है, खुदी wrap हो जाएंगे अपने आप, ठीक है, सारा काम अपने आप हो रहा है, अपने आ देख सकते हैं कितना clean code है, कितना असानी से है, अब बात करते हैं footer की, footer बहुत ही असान होगा, पर our footer starts here, ठीक है, और comment कर देते हैं, अब footer के लिए तो बहुत ही असान है, अब यहाँ पर footer के हम classes directly लिखेंगे, क्योंकि हमें काफी अंदाजा हो गया है, तो सबसे पहले क्या करते हैं, width तो देदेते हैं full, यह emit use कर रहे हैं basic, और हम करेंगे background, grey, आप चाहें तो और भी use कर सकते हैं, 900 का grey, क्योंकि अब हमने काफी देख लिया तो हमें पता है कैसा 900 grey देखता है, और padding हम देंगे x-axis पे, तो 4 देदेते हैं, आपको ज़रूत पढ़े तो और दे देते हैं, 8 की देते हैं, आपको अच्छा लगे तो और दे दीजे, वापे से dot लगाना भूल गए हैं यहां पर, और उसके लावा flex भी चाहिए हमें, आप इसी बात है, क्योंकि अंदर के elements कंट्रोल करने हैं, और उसके लावा हमें क्या चाहिए, flex चाहिए column का, अब आप क क्या करो, flex को row कर दो, ताकि small devices पे अपने आप footer top to bottom हो जाएगा, और जो बड़ी devices होगी वहाँ पे, row में आप दिखाई दे जाएगा, बड़ाई आसान है, flex wrap तो सबी जगे चाहिए, क्योंकि अपने हाप wrap हो जाए, और हम क्या करते हैं, इसको justify between भी कर देते हैं, ठीक है, अब यह justify between सारे devices पे आप चाहिए तो उसको change कर सकते हैं, एक और कर देते हैं, medium devices पे हम क्या करते हैं, padding access पे थोड़ी बड़ा देते हैं, ठीक है, अभी आपको समझ में आ रहोगा कि ठीक है, हम क्या करने वाले है, अभी advanced planning आपको already समझ में आने लगी है, यहाँ पे किस तर blue skills है, यह actually में एक image है, उसके बाद एक text है, यह भी अपने आप में एक image है, तो एक image और चाहिए एक paragraph, paragraph के अंदर है, यह जितना भी लिख रखा है, तो copy करते हैं, paste कर देते हैं, email us, और उसके बाद एक और यहाँ पे image है, यह रही हमारी image, अब पहले मैं image ले आता हूँ, क हमारा footer ready, यह रहा, ओवेसी बात है, थोड़ा सा, समालना पड़ेगा इस footer को, क्योंकि अभी नहीं समला है, बट ठीक है, समाला जा सकता है, इतना भी कोई difficult नहीं है, इस div को इतना ज़्यादा छेडने की जुरूत नहीं है, क्योंकि already flex से हम सारा control करी रहे हैं, तो classes में इ margin दे देते हैं, Y-axis पे, margin दे देते हैं, Y-axis पे, 4 का, आप चाहें तो और भी इसको कर सकते हैं, ठीक है, और last वाली image को भी थोड़ा सा sign कर देते हैं, अभी तो आपको लग रहा होगा, रहे, बहुत ही basic से, बड़ा easy है, बड़ा मजा आ रहा है, अभी सारा दिन करवा लोग यह सब copy-paste ही इसके बाद, ठीक है, तो एक तो design हो गया है, तो यह div को कर देते हैं, close, दूसरे div के उपर आते हैं, उसके बाद तो copy-paste ही करेंगे सारा, यह div हो गया है, इस div के अंदर क्या चाहिए हमें, इस div के अंदर हमारे पास है कुछ वापिस एक div और उसके अंदर 3- आप चाहिए तो unordered list और उसके अंदर list item भी उसकर सकते हैं, कोई फरक नहीं पड़ता, थोड़ी सी styling देनी पड़ेगी, बस that's it, इसके अंदर चाहिए एक div और उसके अंदर चाहिए paragraph कितने हैं हमारे पास, देख लेते हैं, 1, 2, 3, तो 3 paragraph चाहिए है, तो ठीक है, यह लो 3 paragraph परस्ट है about us, second वाला जो है वो था हमारे पास faqs, और जो 3 वाला था वो privacy policy, ठीक है, देख लो एक बार यही था ना, सब यही थे, ठीक है, यह तो हो गया हमारा basic, अभी हमें पता है कि इसके अंदर जो yellow bar दी है, वो किस तरह से देना और यह सब तो बड़ा ही आसान काम है, तो first of all इस div को पहले control करते हैं, जो सबसे outer है, अच्छा हम यह text लिखना दो भूली गए, pw skills, ठीक है, इस div के अंदर आते हैं, इसके अंदर पहले एक text लिखते है, h2 का text लिख लेते हैं, बोलते हैं, इसको pw skills, ठीक है, इसको थोड़ा सा styling दे देते हैं, class और इसकी styling font bold कर तो ठीक है, यह basic हमारा pw skills, इसके बाद एक division करना है, क्योंकि वो yellow वाली bar आपको पता है अभी, simply एक div add किया, कुछ पीस के अंदर content लिखने की जरूत नहीं है, सारा काम classes से हो जाता है, width वापिस से हम 32 लेते हैं, smaller devices पेगर आपको और छोटी चाहिए, तो medium इसके आगे yellow और जो भी yellow चाहिए, 400 ले ले, ठीक है, 400 ले लेते हैं, और rounded चाहिए, तो rounded ले लेते हैं, 2xl और margin दे देते हैं, इसको y-axis पे 2 का, तो देख सकते हैं, यह हमारा web page, यह हमारा pw skills, अगर आपको ठीक नहीं लग रहा, थोड़ा और बढ़ा चाहिए, तो आप ले सकते हैं, बढ़ ठीक है, यह हो गया हमारा basic काम, अभी चल रहा है सारा मस, अच्छा, आप क्या करना है, क्योंकि यह वाला div हो गया है design, अब क्या करो, कुछ नहीं, copy paste करो, जितनी बार चाहिए, शायद 2 बार और चाहिए, 1, 2, save कीजे, यह आगया pw skills, pw skills, pw skills, यहाँ पर क्या है, products हैं, फिर links हैं, तो ठीक है, products, copy किया, और यह हो गया हमारा पास, दो बार, first तो यह था ही, तो second बार में pw skills के बाद आगया है products, और यह एक-एक करके copy paste करना पड़ेगा, सारे तो नहीं करूँगा, क्योंकि यह बाकी तो मैं आपके लिए ही छोड़ूँगा, ऐस assignment, क्योंक skills labs, job portal, ठीक है, और क्या है, experience portal भी है, बहुत सारे products है, तो ठीक है, अरे copy नहीं हुआ, copy और इसको करते हैं हम यहाँ पे, paste, अभी हो गया, ठीक है, दो ही तो बच्चे हैं, तो दो भी खरी देता हूं आपके लिए, इसको करा duplicate, दो बार, और चल यह ठीक है, become an affiliate, और hall of fame, ठ ठीक है, अभी देखते हैं कैसा लग रहा हमारा web page, ठीक है, आरे मैंने product यहाँ पे, और इसको यहाँ पे, come on, ठीक है, इसको भी fix करते हैं, ऐसे cases आपके सामने भी आएंगे, कुछ नहीं करना है, इसको यहाँ से हमें cut करना है, इसको यहाँ पे bottom में shift कर देना है, paste कर देना यहाँ तो हो गया, आपका यहाँ पे pw skills हो गया, और अभी यहाँ पे, ठीक है, फिर से गलत कर दिया, तो वापे से command Z, ठीक है, यह वाला जो है, यह जाएगा नीचे, cut किया, और इस div के नीचे, ऐसे गड़बड़ी आप भी करेंगे, ऐसा नहीं है, मैं ही कर रहा हूँ, अभी ठीक है, यह cancel, यह करा हमने यहाँ पे, और ठीक है, बेसिक अभी shift हो गया है, ठीक है, तो यह हो गया हमार पास basic तयार, ठीक है, अब क्या है, एक और बचावा है, अभी तो pw skills, links बचे में हैं, links भी लगाते हैं, अब links के इंदर, ठीक है, यह सबसे last वाला, और इसको पहले मैं चेक कर लेता हूँ, यह links यह न, वापिस से बढ़ना, इदर उदर shift करनी पड़ेगी चीज़े, links, ठीक है, यह हो गया links, अब तो कुछ नहीं करना, बस यह सब discord, pw, यह सब एक साथ ही लेके आएंगे हम, और क्या करेंगे, यह paste कर दिया, और यह हो गया हमार पास ठीक है, एक एक करके cut करते हैं, paragraph के अंदर डाल देते हैं, इसको भी करते हैं, cut, अरे, cut हो जाओ, please, कई बार please बोलना पड़ता है, ठीक है, यह pw, और यह हो गया हमारा careers, यह हो गया, enter, paragraph, और यह लीजे, चलिए जी, और यह जो final spacing इसको हटा देते हैं, और छोटा सा एक clean up बार कर देते हैं, यह जो footer है, इसको हम कर देते हैं, यहाँ पर wrap, और बोल देते हैं, कि हमारा footer यहाँ पर खतम हो रहा है, ताकि इनकेस किसी को और bottom bar वगरा लगानी हो, तो at least उसको पता तो रहे, कि हमारा code कहां पर शुरू हो रहा है, कहां पर खतम हो रहा है, तो यह है है हमारा वेब पेज जो हमने डिजाइन कर दिया है अब इस तरह से कोई भी पेज हो छोटा-छोटा देखते जाए और डिजाइन करते जाए देख सकते हैं बड़ा ही आसान है अच्छा भी लग रहा है डार्क मोड भी है भाई डीफॉल्ट में ठीक है यह तो हो गया बेसिक अब क्या है कि हम इसको देख सकते हैं अब एक बार कोड देखिए हमारा कितना इजी है और कितना आसान इस कोड को समझना कि किसी को भी अगर इस कोड को वापिस से एडिट करना होगा तो उसको पता है कि कौन से सेक्शन में जाना है हमारा अवर प्रॉडक्ट सेक्शन है फ फुली प्रोवाइड कर दी जाएगी रेकमेंडेशन तो यह है कि आपको लिखिए एकसाइस फाइल्स पर डिपेंडेंट रहने की बजाए खुद अगर कोड लिखेंगे थोड़ा सा स्ट्रगल करेंगे तो जाधा बेटर होगा तो उमीद करता हूँ आपको पसंद आया होग इसी तरह से मिलते रहेंगे हम अगले किसी वीडियो में और मिलते अगले वीडियो में